हेलो बच्चों, मेरा नाम Pawan Kumar Gupta, team physics CLC Sikar. तो लेकर आए हैं हम GURUNEETi का थर्ड पार्ट, जिसमें हम टॉपिक डिस्कस करने वाले हैं work, energy, power, circular motion, centre of mass, momentum conservation and collision के प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस जो आपकी NEET में आए हुए हैं। प्रीवियस ईयर क्वेश्चन सॉल्व करने का सबसे बड़ा फायदा आपको ये पता लगता है कि NEET में किस तरह के क्वेश्चंस आ रहे हैं, ताकि आप अपनी तैयारी उसी लेवल पे रखें, ना उससे बहुत ऊपर जाएँ ना उससे बहुत नीचे आए। ठीक है, आपको एक लेवल पता लगता है। तो प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस को अच्छे से समझे यहाँ पे, साथ के साथ ये जो टॉपिक स्टार्ट होंगे, जो क्वेश्चंस आएँगे, उसी के थ्रू हम उसकी थ्योरी को भी टच करते हुए चलेंगे, ताकि आपके जो रिलेटेड थ्योरी है वो भी साथ में कवर होती जाए। ओके बच्चों, शुरुआत करते हैं हमारे फर्स्ट क्वेश्चन। तो यहाँ पे जो यूनिट है इसमें सारे क्वेश्चंस टॉपिक वाइज हैं। जैसे पहला टॉपिक वर्क है, तो वर्क के क्वेश्चंस जो प्रीवियस ईयर्स में आए हुए हैं उनको हम डिस्कस करने वाले हैं। सबसे पहला आता है वर्क का क्वेश्चन। आपको एक पार्टिकल का मास दिया हुआ है टू के जी, ठीक है। फिर बोल रहे हैं कि इस पे एक फोर्स लग रहा है जो कि कांस्टेंट फोर्स है, है ना, और इससे उसकी पोजीशन को टू आई के प्लस के केप से इस नई पोजीशन पे लाया जाता है, है ना। एक फोर्स है जो पार्टिकल को डिस्प्लेस करता है इस इनिशियल पोजीशन से इस फाइनल पोजीशन तक। तो आपको बताना है कि वर्क डन कितना होगा। सिंपल सी बात है बेटा, वर्क डन का फॉर्मूला क्या होता है, फोर्स डॉट डिस्प्लेसमेंट, है ना। और डिस्प्लेसमेंट क्या होता है, final position minus initial position, ठीक है। अब देखो फाइनल पोजीशन, पहले तो फोर्स की वैल्यू लिखते हैं, क्या है, three I plus J. Final position क्या अपने पास, four I plus of three J minus of K minus initial position two I plus K. अब इसको माइनस करोगे और ये डॉट प्रोडक्ट करना है, तो थ्री आई प्लस जे ये हो जाएगा two I plus three J minus of two K. अब डॉट करेंगे तो देखो डॉट कैसे करते हैं, आई वाले को आई से मल्टीप्लाई करो यानी कि थ्री इंटू टू, जे वाले को जे से मल्टीप्लाई करो प्लस वन इंटू थ्री, और के वाला इधर तो कोई कंपोनेंट नहीं है तो इधर जीरो लिख दो, इधर माइनस टू लिख दो। तो सॉल्व करने पे कितना रहेगा, eleven, just a minute, two three six, ये आपके पास वन फोर जो है टू आई प्लस के, तो के में से माइनस होगा अपना, तो three J minus of two K. तो ये यहाँ तक लिखने के बाद आपका जो इसका सॉल्व करने पर आंसर आ जाएगा वो आ जाएगा नाइन जूल, सिक्स और थ्री नाइन जूल। ये आपका थर्ड ऑप्शन करेक्ट हो गया। इसमें कोई कंफ्यूजन? तो ये आपका पहला क्वेश्चन बिल्कुल इजी था, फोर्स इंटू डिस्प्लेसमेंट जो बेसिक वर्क का कंसेप्ट उस पर क्वेश्चन आया हुआ है NEET में, बिल्कुल फॉर्मूला बेस्ड क्वेश्चन। और ये फॉर्मूला बेस्ड भी क्वेश्चन वर्क का कम है, बेसिकली ये वेक्टर का क्वेश्चन ज्यादा है। ओके, तो वेक्टर का डॉट प्रोडक्ट इसमें काम आ गया अपने, है ना। आगे बढ़ते हैं हम, सेकंड क्वेश्चन बिल्कुल वैसे ही क्वेश्चन है, देखो सिमिलर क्वेश्चन वापस रिपीट हुआ है, है ना। तो ये पहला जो क्वेश्चन था वो 2013 का था, उसका सेम पैटर्न पे क्वेश्चन 2016 में भी आपसे पूछा गया है, है ना। तो क्या है, फोर्स इंटू डिस्प्लेसमेंट, वही अपने पास कंसेप्ट आ जाएगा। तो R final minus R initial, है ना, फोर्स कितना है four I plus three J, final position के आपके पास four J plus three K minus में minus two I plus five J, तो ये आ जाएगा four I plus three J dot six, देखो ये देखना जे केप और ये आई केप है, तो आई केप में तो आ जाएगा मेरे पास टू आई, है ना, फोर जे केप माइनस ये तो माइनस का जे केप और three K cap as it is बच जाएगा मेरे पास। अब देखो डॉट करेंगे तो आई वाले को आई से मल्टीप्लाई करना है, फोर इंटू टू, जे वाले को जे से मल्टीप्लाई करना है, इधर के वाला नहीं है तो इसको जीरो से मल्टीप्लाई कर दो, तो कितना हो जाएगा मेरे पास eight minus three five joule. ठीक है, तो बिल्कुल इजी इजी क्वेश्चन आपके ये जो है वर्क के जो बेसिक कंसेप्ट होते हैं उस पर पूछे गए। कोई कंफ्यूजन इसमें? तो सेकंड का आंसर हो जाएगा अपना सेकंड। ठीक है, आगे बढ़ते हैं हम हमारे नेक्स्ट स्लाइड की तरफ। देखो बच्चों, यहाँ पे जो भी आप जिस भी क्लास में जाने वाले हो, है ना, अगर तो आपके जो CLC ने बैच अनाउंस किए हैं वो है नेक्स्ट सेशन 2023-24 के लिए बैचेस स्टार्ट होने वाले हैं सिक्स्थ ऑफ अप्रैल से। सभी तरह के बैचेज, जैसे आप इस साल अगर ट्वेल्थ का एग्जाम दे रहे हैं, है ना, और आपने लगता है कि आपकी तैयारी बिल्कुल अच्छी नहीं हुई है, आप कॉम्पिटिशन एग्जाम में नहीं फाइट कर पाएंगे, तो फिर बिना टाइम वेस्ट किए, बिना कॉम्पिटिशन एग्जाम के रिजल्ट का रिजल्ट का वेट किए हुए आप ज्वाइन करें सिक्स अप्रैल से शुरू होने वाले टारगेट बैच। अगर आप इस साल ट्वेल्थ कर चुके हैं या ट्वेल्थ का एग्जाम दे रहे हैं, तो टारगेट बैच में जो ट्वेल्थ पास स्टूडेंट है वो NEET के हों या JEE के हों, मतलब चाहे वो मेडिकल के हों, बायोलॉजी के हों या फिर मैथ्स वाले बच्चे हों, दोनों के लिए टारगेट बैच जो है वो आपके सिक्स अप्रैल से शुरू हो रहे हैं। इसी तरह से जो बच्चे इलेवेंथ क्लास में इस साल अब जाने वाले हैं या ट्वेल्थ क्लास में जाने वाले हैं, वो बैच भी आपके सिक्स अप्रैल से शुरू हो रहे हैं, दोनों NEET और JEE के लिए। इसी के साथ साथ हमारे टू इन वन कोर्स शुरू होते हैं। टू इन वन कोर्स का मतलब होता है कि जैसे मान लो कोई बच्चे ने इलेवेंथ में कोचिंग नहीं की और उसको अब रियलाइज हुआ, उसके कुछ दोस्त मान लो CLC में आ चुके थे इलेवेंथ में, वो नहीं आया, अब उसको लग रहा है कि जो लोग CLC जा चुके तो उनको एडवांटेज मिल रहा है, वो लोग काफी अच्छे से इलेवेंथ के क्वेश्चंस कर पाते हैं, तो वो जो बच्चा इलेवेंथ में नहीं आ पाया उसको लगता है कि अब ट्वेल्थ में अगर मैं जाऊंगा, बच्चे क्या सोचते हैं ट्वेल्थ में जाऊंगे तो जाएंगे तो खाली ट्वेल्थ के पढ़ पाएंगे, लेकिन CLC ने एक और उस चीज का सोल्यूशन निकाला है, two in one course. Two in one course में आपको एक ही साल में मतलब आप सेशन में तो ट्वेल्थ में रहेंगे, लेकिन ट्वेल्थ के साथ साथ आपको इलेवेंथ की जो टॉपिक है वो भी पढ़ाए जाएंगे। मतलब टू इन वन का मतलब है एक ही क्लास में ट्वेल्थ वाले सेशन के दौरान ही आपको इलेवेंथ भी साथ में कवर करवाई जाएगी, ट्वेल्थ भी करवाई करवाई जाएगी। और ये बैच को हमने नाम दिया है टू इन वन कोर्स। तो इसकी भी स्टार्टिंग जो है वो सिक्स अप्रैल से है। ये भी जो बच्चे इस साल इलेवेंथ पास कर चुके हैं और ट्वेल्थ में जाने वाले हैं उनके लिए है, मतलब NEET और JEE दोनों के लिए, ठीक है। और उसके बाद हमारे एनडीए का सेक्शन है। एनडीए के सेक्शन में वापस वही जो इस साल ट्वेल्थ पास कर लेंगे, जो इस साल इलेवेंथ पास कर रहे हैं और जो इस साल टेंथ पास कर रहे हैं, मतलब जो इलेवेंथ में जाएंगे, जो ट्वेल्थ में जाएंगे और जो ट्वेल्थ पास करके नेक्स्ट ईयर ट्वेल्थ के बाद जिसको हम टारगेट बैच बोलते हैं उसमें आने वाले हैं, वो एनडीए के बैचेस भी आपके सिक्स अप्रैल से शुरू हो रहे हैं। इसके अलावा pre foundation, pre foundation division की इंपॉर्टेंस ये होती है बेटा कि बच्चा अगर शुरू में सिक्स से टेंथ तक ही वो कंसेप्ट सीखे जो उसको आगे यूज करने हैं और उसी एग्जाम पैटर्न को फॉलो करे जो उसका बाद में नेशनल लेवल पे होने वाला है, तो सिक्स से टेंथ तक जब बच्चे उस एग्जाम की प्रैक्टिस करते हैं उनके काफी अच्छे चांस हो जाते हैं अपने एग्जाम में सक्सेस अचीव करने के। उसी बात को ध्यान में रखते हुए प्री फाउंडेशन कोर्स लॉन्च किए जाते हैं। सिक्स से टेंथ तक का कोर्स है, मतलब बच्चा सिक्स में जाने वाला हो, सेवंथ में, एट्थ में, नाइन्थ में, टेंथ में, उसके लिए भी आपके सिक्स अप्रैल से फाउंडेशन कोर्स शुरू हो रहे हैं। इन फाउंडेशन कोर्स को हमेशा NEET और JEE की प्रिपरेशन की शुरुआत की स्टेज हम मानते हैं। तो जो यंग जनरेशन है, जो बिल्कुल छोटे बच्चे हैं, उनके लिए भी फायदेमंद होते ही हैं। उसके बाद हमारे जो CLC टेस्ट सेंटर्स जो हैं, CLC के सेंटर्स जो हैं, classroom centre Sikar no doubt हमारा हेड ऑफिस जहां पे आप एडमिशन लें। उसके अलावा अगर आप सीकर नहीं आ सकते हैं तो अलवर में एक सेंटर है, जयपुर में आपके दो सेंटर हैं, तो जो भी आपके घर के ज्यादा नजदीक हो आप वहां पे एडमिशन लें। उसके अलावा हमारे टेस्ट सेंटर है कोटा, बीकानेर, जोधपुर, दिल्ली, हिसार, ठीक है। तो यहाँ पे आप ऑफलाइन टेस्ट दे सकते हैं, इसके अलावा ऑनलाइन टेस्ट तो आप घर बैठे कहीं पे भी दे सकते हैं। ओके बच्चों, तो ये हमारे क्लासरूम सेंटर और टेस्ट सेंटर, एक बार आप इनको देखें तो क्लासरूम है सीकर, अलवर, जयपुर के दो सेंटर हो रहे हैं साथ में। टेस्ट सेंटर है कोटा, बीकानेर, जोधपुर, दिल्ली, हिसार। इसके अलावा जहां हमारे क्लासरूम सेंटर है वहां पे भी टेस्ट सेंटर तो है ही सही, वहां पे भी आप टेस्ट दे सकते हैं, सीकर में, अलवर में, जयपुर में। उसके अलावा ये टेस्ट सेंटर एक्स्ट्रा है और यहाँ केवल टेस्ट सेंटर ही है। ओके, उसके बाद आती है DIAMOND Test Series, जो कि NEET 2023 की प्रैक्टिस के लिए CLC ने शुरू किया है। इस टेस्ट सीरीज में पार्ट टेस्ट होंगे तीन, जिसमें आपका पहला पार्ट टेस्ट है, इसमें इलेवेंथ का बेसिक फिजिक्स में कवर करने वाले, केमिस्ट्री में और बायोलॉजी में, ठीक है। तो ये पार्ट टेस्ट हैं आपके, टोटल सिक्स पार्ट टेस्ट हैं, जिसमें इलेवन ट्वेल्थ दोनों का कवर किया गया है। उसके अलावा NEET फुल सिलेबस टेस्ट है, एक तो एआईओटी, दूसरा एआईओटी एआईओटी मतलब ऑल इंडिया ओपन टेस्ट, ठीक है। उसके अलावा आपका दंगल है जो कि, अ, syllabus of part 1 2 3, 1 2 3 में आपका इलेवंथ वाले टॉपिक कवर किए गए हैं, उन्हीं का फिर एक ऐसा मान लो इलेवंथ का Full Syllabus Test हो गया है दंगल 1। फिर उसके बाद आपके पार्ट 4 5 6 में ट्वेल्थ के टॉपिक कवर किए गए हैं, ठीक है। उसी का फिर दंगल 2 जो कि ट्वेल्थ वाला Full Syllabus हो गया। उसके बाद के जो आपके 3 से लेके 7 तक के जो दंगल है, ठीक है, मतलब टोटल 5 दंगल जो लास्ट के हैं वो NEET Full Syllabus के हैं, फुल इलेवंथ ट्वेल्थ जो NEET पैटर्न होता है वैसा ही है। तो लास्ट के 5 टेस्ट आपके NEET की फाइनल प्रिपरेशन के लिए है और आपकी टेस्ट सीरीज चलेगी फोर्थ ऑफ मई तक। तो एग्जाम जो है आपका 7 तारीख को है और I hope ये जो प्रैक्टिस है आपकी लास्ट के दिनों में ये आपकी तैयारी को एकदम सॉलिड कर देगी ताकि आप अपने रैंक को अच्छे से स्ट्रॉन्ग कर सके। ओके बच्चों, तो एक बार ये टेस्ट सीरीज का शेड्यूल आप नोट करें। आगे बढ़ते हैं हमारे क्वेश्चंस वाली स्लाइड पे। थर्ड क्वेश्चन में हम आप बात करने वाले हैं, वही हमारा वर्क वाला सेक्शन चल रहा है। दो क्वेश्चन हमने बिल्कुल फॉर्मूला बेस्ड किए थे, एफ डॉट एस। अब बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। बोल रहे हैं कि 1 ग्राम की जो एक ड्रॉप है, है ना, पानी की ड्रॉप, वो हाइट 1 किलोमीटर से फॉल होती है, ठीक है, और ये ग्राउंड पे 50 की स्पीड से आती है, ठीक है। जी की वैल्यू आपको 10 लेना है, तो आपको बताना है ग्रेविटेशनल फोर्स का और रेजिस्टिव फोर्स का वर्क कितना होगा। देखो सिंपल सी बात है, ड्रॉप यहाँ पे इसकी इनिशियल स्पीड क्या थी, 0। जब ये ड्रॉप ग्राउंड को हिट करती है तो इसकी स्पीड कितनी हुई, ग्राउंड पे हिट करते वक्त इसकी स्पीड आपको दी गई है 50 मीटर पर सेकेंड, ठीक है। इस दौरान इसने हाइट कितनी कवर की, हाइट कवर की है 1 किलोमीटर यानी कि 1000 मीटर, तो 1000 मीटर की हाइट कवर हुई है। अब देखो जब ये ऑब्जेक्ट नीचे गिर रहा है तो इस पे दो फोर्स लग रहे हैं, है ना। एक तो कौन सा फोर्स लग रहा है, एक तो इस पे लग रहा है, जैसे मान लो किसी इस इंस्टेंट की बात कर लेते हैं, इस पे एक तो लग रहा है एमजी फोर्स, दूसरा इस पे लग रहा है एयर रेजिस्टेंस, ठीक है। अब एमजी फोर्स जो है वो तो एक कांस्टेंट फोर्स है, उसकी वजह से ऑब्जेक्ट कितना नीचे आ रहा है, देखो एमजी फोर्स की डायरेक्शन में इसका डिस्प्लेसमेंट कितना है, एच के जितना है, है ना, वही कैपिटल एच जितना डिस्प्लेसमेंट है। तो सबसे पहले वर्क डन बाय ग्रेविटी आपसे पूछा जाए तो क्या आ जाएगा, force into displacement into cos zero, क्योंकि एमजी भी डाउनवर्ड है, डिस्प्लेसमेंट भी डाउनवर्ड है, ठीक है। क्योंकि वर्क का फॉर्मूला क्या होता है, वर्क का फॉर्मूला होता है एफ एस कॉस थीटा, इस बेसिक फॉर्मूला को यूज करते हुए। तो ग्रेविटी का वर्क कितना आ जाएगा मेरे पास, एम जी, एम कितना दिया आपको 1 ग्राम, ग्राम को केजी में कन्वर्ट कर लेंगे टेन पावर माइनस थ्री से मल्टीप्लाई करके, जी की वैल्यू 10, एच कितना है आपका 1000 और कॉस जीरो की वैल्यू होती है प्लस वन। तो ये आपका वर्क आएगा, ग्रेविटी का आएगा प्लस टेन जूल वर्क।
अब देखो ग्रेविटी का प्लस टेन जूल तो एक ही ऑप्शन में दिया हुआ है, ये ऑप्शन गलत हो गया, ये गलत हो गया, ये गलत हो गया, तो प्लस टेन जूल तो आपका एक ही ऑप्शन में दिया हुआ है ना। तो देखा जाए तो आपका एग्जाम में तो ऑप्शन टिक हो गया, पर हम दूसरा चीज जो है वो भी सॉल्व कर लेते हैं कि अब आपसे पूछा है एयर रेजिस्टेंस का वर्क कितना होगा। तो देखो हमें पता है कि दोनों फोर्स जो नेट वर्क करेंगे वो काइनेटिक में कन्वर्ट होगा ना, तो work done by all force जो होता है वो होता है डेल्टा के के इक्वल। तो work done of gravity and work done by air resistance, ये हो जाएगा K final minus K initial. अब ग्रेविटी का वर्क कितना है टेन जूल, ठीक है, एयर का वर्क हमें पता नहीं, काइनेटिक एनर्जी फाइनल कितनी है half ten to the power minus three और वी कितना है फिफ्टी का स्क्वायर, तो ये आ जाएगा मेरे पास one point two five ten और ये वर्क, तो इससे मेरे पास वर्क आ जाएगा minus of eight point seven five, ठीक है। तो इसका मतलब जो एयर रेजिस्टेंस का वर्क है वो कितना है minus of eight point seven five, मतलब जो अपना थर्ड ऑप्शन है वो एकदम एक्यूरेट है, है ना, कोई इसमें कंफ्यूजन नहीं है। पर एग्जाम में आप केवल ग्रेविटी का वर्क निकाल के भी सॉल्व करोगे तो भी आपका बन जाएगा ऑप्शन, क्योंकि एक ही ऑप्शन में ग्रेविटी का वर्क पॉजिटिव में टेन आ रहा है, ठीक है। तो आपका थर्ड क्वेश्चन बिल्कुल इजी, वर्क एनर्जी थ्योरम का कंसेप्ट इसमें लगा हुआ है। फिर अगला आता है फोर्थ क्वेश्चन, बिल्कुल वर्क का बेसिक फॉर्मूला जो आपका होता है W बराबर F dot dx। अब dx के बजाय यहां आप क्या लिखा है, y लिखा है, तो y direction में लिख दो भाई, ऑब्जेक्ट जो है वो y direction में जा रहा है ना, y बराबर जीरो से लेकर के कहां तक गया, ये गया y बराबर वन तक। तो f की वैल्यू रखो 20 plus ten y dot d y, integration कर दो, इंटीग्रेशन की लिमिट क्या लगेगी जीरो से वन, तो twenty y plus ten y का integration y square by two, limit लगाओ जीरो से वन, जीरो से वन, तो हो जाएगा twenty one minus zero five, one square minus zero square, तो ये हो जाएगा ट्वेंटी प्लस फाइव कितना हो गया बेटा ट्वेंटी फाइव जूल, है ना। तो अब इसमें बेसिक कंसेप्ट क्या है, जब फोर्स कांस्टेंट हो, जो फर्स्ट और सेकंड क्वेश्चन उसमें फोर्स कांस्टेंट था, force constant simple F dot D S करना है, है ना, और जब फोर्स वेरिएबल हो तो आपको इंटीग्रेशन काम में लेना है। ओके बेटा, तो इंटीग्रेशन का बिल्कुल इजी क्वेश्चन आया हुआ है एग्जाम में, है ना, इसमें कोई कंफ्यूजन आपको नहीं होना चाहिए। तो ये फोर्थ क्वेश्चन हो गया। ओके, आगे बढ़ते हैं हमारे फिफ्थ क्वेश्चन पे। फिफ्थ क्वेश्चन में आपको बोला है कि कोई प्लेस है वहां पे, है ना, ग्रेविटेशनल फील्ड प्रेजेंट है और एक मास को ए से बी आप शिफ्ट कर रहे हो, ए से बी, एक कोई मास है जिसको आप ए से कहां लेके जा रहे हो, बी लेके जा रहे हो। आपके पास तीन अलग अलग रास्ते हैं, पहला रास्ता, दूसरा रास्ता और तीसरा रास्ता। तो ये बोल रहे हैं कि किस केस में ग्रेविटी को ज्यादा वर्क करना पड़ेगा, है ना, या W1, W2, W3 इन पाथ में वर्क डन बाय ग्रेविटी है तो उनका रिलेशन क्या होगा।
देखो बेटा सिंपल सी बात है, ग्रेविटेशनल फोर्स एक कंजर्वेटिव फोर्स होता है और कंजर्वेटिव फोर्स का वर्क कभी भी पाथ पे डिपेंड नहीं करता, केवल इनिशियल और फाइनल पोजीशन पर ही डिपेंड करता है। और ग्रेविटी हमें पता है कंजर्वेटिव फील्ड होता है, कंजर्वेटिव फोर्स ग्रेविटेशनल फोर्स होता है, इसलिए ग्रेविटेशनल फोर्स का वर्क जो है वो बिल्कुल इक्वल आएगा हर केस में। कोई कंफ्यूजन इसमें? तो यहाँ पे ग्रेविटेशनल फोर्स का वर्क जो है वो यहाँ पे हर बार इक्वल आएगा, आपका ऑप्शन हो जाएगा इसका थर्ड। रीजन क्या देंगे कि एक कंजर्वेटिव फोर्स ये होता है। ओके, आगे बढ़ते हैं हम हमारे सिक्स क्वेश्चन। अब ये कुछ एनर्जी के क्वेश्चन है, है ना। इसमें भी देखा जाए तो एनर्जी और वर्क का ही कॉम्बिनेशन काम में लिया गया है। तो जैसे हमारे पास यहाँ पे वर्क क्या होता है, फोर्स इनटू डिस्प्लेसमेंट। तो सबसे पहले देखो फोर्स आपको वेरिएबल दिया हुआ ना, तो पहले तो वर्क कैलकुलेट कर लो, point one x dot d x, तो point one x square by two. अब इसमें लिमिट क्या लगेगी, देखो 20 से लेके 30 तक शिफ्ट किया ना अपन ने, तो यहाँ लिमिट 20 और यहाँ 30, तो ये 20 और ये 30, तो कितना हो जाएगा point one by two, thirty का स्क्वायर माइनस ट्वेंटी का स्क्वायर, तो कितना हो जाएगा point one by two five hundred, तो ये आ जाएगा टोटल आंसर 25। तो 25 जूल तो ये किसका वर्क हुआ, देखो ध्यान रखना ये एक रिटार्डिंग फोर्स था। रिटार्डिंग फोर्स हमेशा नेगेटिव वर्क करते हैं, क्यों? क्योंकि ये वेलोसिटी का अपोजिट लगते हैं, है ना। तो इसका मतलब रिटार्डिंग फोर्स का वर्क हमेशा नेगेटिव होता है, तो ये आंसर मेरा जो आएगा वो किसमें आएगा, नेगेटिव आएगा एक्चुअली। तो 25 जूल नेगेटिव वर्क हुआ। अब बोल रहे फाइनल काइनेटिक एनर्जी बताओ, तो वर्क डन बाय ऑल क्या होता है, डेल्टा के। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा मेरे पास वर्क डन बाय जो फोर्स है वो K final minus K initial. Work done by force कितना है 25, के फाइनल ये, और के इनिशियल कितना है, तो के इनिशियल आ जाएगा हाफ एम और we square यानी कि टेन स्क्वायर, तो ये कितना आ जाएगा K final minus five hundred minus twenty five, तो के फाइनल कितना हो जाएगा 475 जूल। तो 475 जूल ये मेरा आपका, अ, सिक्स क्वेश्चन का आंसर हो गया सेकंड। इसमें कोई कंफ्यूजन? तो ये बिल्कुल वर्क एनर्जी थ्योरम का जो कंसेप्ट यहाँ पे काम में लेना था उस पे बेस्ड ये क्वेश्चन है। ओके, अगला आता है सेवंथ। सेवंथ में आपको बोला है कि एक टेन हंड्रेड किलोवाट का ट्रांसमीटर है, ये कितनी पावर एमिट करेगा एक घंटे में, है ना। तो देखो हमें पता है एनर्जी क्या होता है, पावर इनटू टाइम।
है ना। पावर कितना दिया आपको, 100 किलोवाट, तो 100 किलो का मतलब कितना होता है, टेन टू द पावर थ्री, ये वाट में कन्वर्ट कर लिया। टाइम कितना है, वन आवर, वन आवर यानी कि three six double zero second, तो ये आ जाएगा मेरे पास thirty six into ten to the power seven joule. बिल्कुल इजी सा क्वेश्चन है, एनर्जी बराबर पावर इंटू टाइम वाला। तो सेवंथ का आंसर हो गया फोर्थ। आगे बढ़ते हैं हमारे एट्थ क्वेश्चन पे। अगला सेक्शन जो आता है इसमें पावर आता है, तो अपना देखो वर्क कंप्लीट हो गया, एनर्जी कंप्लीट हो गया, अब आता है पावर वाला सेक्शन, है ना। और देखो जितने भी क्वेश्चन अभी तक वर्क और एनर्जी का है बिल्कुल इजी आए हैं, है ना। वही आपके वर्क के basic formula, work energy theorem काम में लेना, है ना, बिल्कुल बेसिक चलता है, है ना। पावर की बात करते हैं। पावर में आपको एक बोला है कि एम मास का एक ऑब्जेक्ट है जिसको एक मशीन कांस्टेंट पावर के वाट सप्लाई कर रहा है, और ये है, अ, रेस्ट से मोशन करना शुरू करता है, तो टी टाइम बाद इस पे कितना फोर्स लगेगा। तो देखो सबसे पहले हम पावर का एक फॉर्मूला लिखते हैं। इंस्टेंटेनियस पावर क्या होता है, एफ डॉट वी होता है, है ना। तो इंस्टेंटेनियस पावर की वैल्यू क्या दी हुई है, के दिया हुआ है। एफ की वैल्यू क्या होती है, M into D V by D T into V. तो ये क्या हो जाएगा मेरे पास, v डॉट डी वी बराबर K by M dot D T. अब इसका इंटीग्रेशन कर लेंगे अपन, जीरो से वी और ये जीरो से टी, तो ये क्या आएगा मेरे पास वी स्क्वायर बाई टू और ये आ जाएगा के बाई एम टी, तो ये आ जाएगा मेरे पास वी स्क्वायर बाई टू बराबर के टी बाई एम। तो वी कितना हो जाएगा टू के टी बाई एम रूट में, ये आ गया। अब इससे आप एक्सेलरेशन निकालोगे। एक्सेलरेशन क्या होता है, dv बाई डी टी, है ना। या सिंपल आपसे फोर्स पूछा ना, तो फोर्स यहां से आप देखो अपने पास वेलोसिटी तो आ गया ना, तो बजाय डिफरेंशिएशन करने के फोर्स डायरेक्ट कैलकुलेट कर लेंगे। फोर्स क्या हो जाएगा, पावर बाई वेलोसिटी। पावर कितना दिया हुआ है के, और वेलोसिटी कितना निकाला अपन ने, root two K T by M. Solve करेंगे तो कितना हो जाएगा, के ऊपर एम ऊपर टू नीचे टी नीचे, ये आपका आंसर हो गया। तो आपका ये आंसर किसमें दिया हुआ है, सेकेंड ऑप्शन में, ठीक है। तो ये डायरेक्ट पावर बराबर एफ बाई वी, ये वाला फॉर्मूला आप काम में लोगे तो आपका इजीली यहाँ पे ऑप्शन जो है वो बन जाएगा, इसमें कोई कंफ्यूजन है ना। तो ये आपका इजीली हो रहा है। तो एट्थ का सॉल्यूशन है ना, पहले मैंने जो बेसिक फॉर्मूला होता है उससे सॉल्व करके v निकाला, एक सिंपल सा इंटीग्रेशन है, और उसके बाद फिर आपका फोर्स बराबर पावर बाय वेलोसिटी करके सॉल्व कर लिया। ओके बेटा, एट्थ के बाद अगला आता है नाइन्थ क्वेश्चन। नाइन्थ क्वेश्चन देखो आपको एक फोर्स दिया हुआ, वेरिएबल फोर्स है क्योंकि टाइम डिपेंडेंट है, है ना। फिर ये बोल रहे हैं कि टी टाइम बाद इसमें कितनी पावर ही डेवलप कर रहा होगा। तो देखो पावर का फॉर्मूला क्या होता है, पावर का फॉर्मूला होता है एफ डॉट वी, है ना। अब एफ तो दिया हुआ लेकिन वी दिया हुआ नहीं है, वी कैसे निकालूंगा मैं, वी होता है ए dot D T, है ना। अब ए डॉट डी टी, तो ए कैसे निकालेंगे अपन, ए निकालेंगे force by mass dot D T. Force by mass, force कितना है two T I cap plus three T square J cap dot D T, zero से टी तक, टी टाइम बाद वेलोसिटी, तो वेलोसिटी क्या हो जाएगा two T square by two, zero से T, I cap three T square three T cube by three, zero से टी जे कैप, थ्री से थ्री खत्म, टू से टू खत्म, तो ये सॉल्व करने पे कितना आ जाएगा T square I plus T cube J. ये तो आया वेलोसिटी। अब इस वेलोसिटी की वैल्यू को आप यहां डाल दो, तो फोर्स क्या है two T I cap plus three T square J cap, फिर वेलोसिटी क्या आ जाएगा T square I plus T cube J, तो ये हो जाएगा टू टी क्यूब, है ना। अब डॉट प्रोडक्ट का रूल क्या है, आई वाले को आई से मल्टीप्लाई करो और जे वाले को जे से, two T cube plus three T five. तो ये मेरा आंसर हो गया two T cube plus three T five. Answer कौन सा हो गया इसका, थर्ड ऑप्शन। इसमें कोई कंफ्यूजन है ना। तो देखो सबसे पहले आपको एक्सेलरेशन का इंटीग्रेशन करके वेलोसिटी निकालना है और फिर वेलोसिटी को एफ डॉट वी में यूज करके आपको पावर निकालना है। ओके, ये इंस्टेंटेनियस पावर का फॉर्मूला होता है एफ डॉट वी, इन दोनों को आपको डॉट प्रोडक्ट करना पड़ेगा। इसमें कोई कंफ्यूजन? ये आपका नाइन्थ क्वेश्चन कंप्लीट होता है। ओके, तो एक बार इसका सॉल्यूशन नोट करें बेटा आप। फिर आगे बढ़ते हैं हम हमारे क्वेश्चन नंबर टेन पे। टेन में आपको बोला है कि टरबाइन को चलाने के लिए आपको 15 केजी पर सेकंड की रेट से 60 मीटर की हाइट से पानी गिराना है और फ्रिक्शन की वजह से 10% एनर्जी लॉस हो जाती है। तो देखो ऐसे समझो कि पानी जब हाइट से गिरेगा, है ना, यहां से जब पानी गिरेगा तो जिसकी इनिशियल एनर्जी है फाइनली उसका 10% ही तो कन्वर्ट, 90% ही तो कन्वर्ट हो रहा है, 90% ऑफ इनिशियल, है ना। तो ये बोल रहे हैं कि कितनी पावर जनरेट होगी, तो पावर फाइनल क्या हो जाएगा, energy final by time. Energy final कैसे लिखोगे, 90% of energy initial by time. 90% यानी कि 90 बाई 100। इनिशियल एनर्जी क्या है, M G H by T, तो ये हो जाएगा 9 by ten M by T G H. अब देखो ध्यान से समझना, 9 बाई टेन तो ये हो गया है ना, M by T mass per second जो आ रहा है वो कितना दिया हुआ है, 15 केजी पर सेकेंड, देखो ये दिया हुआ है, है ना, एम बाई टी की वैल्यू दिया हुआ है ना, तो जी कितना दिया हुआ है 10, एच कितना दिया आपको, एच दिया हुआ है 60 मीटर, तो ये खत्म, कितना हो जाएगा Fifteen into six ninety, ninety और ये हो जाएगा eight one double zero watt. तो ये सॉल्व करने पे कितना रहेगा, एट पॉइंट वन किलो वाट। तो एट पॉइंट वन किलो वाट जो है आपका ये हो गया इसका फर्स्ट, टेंथ का फर्स्ट ऑप्शन। इसमें कोई कंफ्यूजन? आगे बढ़ते हैं हमारे अगले क्वेश्चन पे, है ना। तो देखो इसमें सिंपल आपका एक बेसिक फॉर्मूला था पावर का, टेंथ वाले में तो है ना, पावर का फॉर्मूला बेसिक जो होता है एनर्जी प्रोड्यूस होने की रेट है ना, तो उसको आपने यूज किया और सिंपल कैलकुलेशन बेस्ड क्वेश्चन, ठीक है। आगे आता है हमारा इलेवेंथ क्वेश्चन। इसमें आपको क्या बोला है कि एक इलेक्ट्रिक लिफ्ट है, है ना, जिसका टोटल वेट कितना है टू थाउजेंड, टू थाउजेंड केजी है, लिफ्ट प्लस पैसेंजर दोनों मिला के, है ना। तो इसकी एक केबल है जो इसको ऊपर लेके जा रही है, है ना। अब इसकी वेलोसिटी जो है वो कांस्टेंट है, कितना है वन पॉइंट फाइव। तो देखो जो वेलोसिटी कांस्टेंट अगर है तो इसका मतलब एक्सेलरेशन कितना हुआ, है ना। वेलोसिटी कांस्टेंट होने का मतलब है कि एक्सेलरेशन जीरो, एक्सेलरेशन जीरो इसका मतलब जो टेंशन है वो किसको बैलेंस करेगा, एमजी को, प्लस इसमें एक फ्रिक्शन फोर्स भी लग रहा है, तो एक फ्रिक्शन फोर्स भी लग रहा है उसको भी बैलेंस कर देगा। इसका मतलब एक्सेलरेशन जीरो, इसका मतलब एफ नेट भी क्या होना चाहिए, जीरो। भाई एक्सेलरेशन जीरो मतलब net force zero, net force zero का मतलब क्या है कि चलाने वाला फोर्स और रोकने वाले फोर्स आपस में बैलेंस होने चाहिए, मतलब टेंशन की वैल्यू किसके बराबर आएगी, फ्रिक्शन फोर्स प्लस एमजी के बराबर। फ्रिक्शन फोर्स तो फिक्स दिया हुआ है थ्री थाउजेंड का लगेगा, एमजी कितना दिया आपको टू थाउजेंड केजी, तो ये दिया हुआ है प्लस वन, ये टेन इसकी वैल्यू, तो टोटल हो गया ट्वेंटी थ्री थाउजेंड। ये तो हो गया टेंशन। अभी आपसे पूछ रहे हैं कि जो पावर डिलीवर हो रही है मोटर जो लिफ्ट को पावर डिलीवर कर रही है वो कैसे, तो ये टेंशन जो है वो ये टेंशन कोई मोटर ही तो लिफ्ट को खींच रही होगी, तो मोटर ने कितना फोर्स लगाया वो टेंशन, जितना ये फोर्स और एमजी सबको मोटर के फोर्स ने तो बैलेंस किया हुआ है ना। तो पावर जो होगी वो कैसे निकालेंगे, एफ एक्सटर्नल जो चलाने वाला फोर्स इंटू we, यानी कि टेंशन इंटू we. Tension कितना हो गया इस केस में, टेंशन मेरे पास दिया हुआ है ट्वेंटी थ्री थाउजेंड इंटू वन पॉइंट फाइव। अब ट्वेंटी थ्री थाउजेंड और वन पॉइंट फाइव को मल्टीप्लाई करोगे तो आपका आंसर ऑब्वियस बात है ट्वेंटी थ्री थाउजेंड से ज्यादा ही आएगा, तो आपका ये तो गलत हो गया, ये गलत हो गया, ये तो बहुत पास ही ऑप्शन है तो ये भी गलत है, आपका ऑप्शन हो गया four three four five double zero. Okay, ये जाएगा वाट में। तो इतनी पावर जो है वो केबल ने सप्लाई की है। ओके, तो इसमें बेसिक कंसेप्ट क्या था, थोड़ा सा आपको एनएलएम काम में लेना है, टेंशन की वैल्यू कैलकुलेट करनी है। उसके बाद आपको दो कंसेप्ट काम में लेने हैं बस, ये पावर का फॉर्मूला और एक ये एफ नेट जीरो वाला कंसेप्ट। तो ये दो कंसेप्ट इस क्वेश्चन के हैं, बाकी क्वेश्चन बिल्कुल फॉर्मूला बेस्ड वैल्यू पुट करने वाला क्वेश्चन है। ओके बेटा, इसमें कोई कंफ्यूजन? इलेवंथ क्वेश्चन नोट करें आप, तो एक बार इसे नोट करें। आगे बढ़ते फिर हमारे हम ट्वेल्थ क्वेश्चन पे।
अब ट्वेल्थ क्वेश्चन से आपका सर्कुलर मोशन का पार्ट शुरू होता है। सर्कुलर मोशन एग्जाम के लिए बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है, है ना। आप देखेंगे इसमें ट्वेल्थ से लेकर के आगे के कई सारी स्लाइड्स जो है वो सर्कुलर मोशन की है, है ना। तो काफी अच्छा वेटेज रखता है और सर्कुलर मोशन के सारे कंसेप्ट ऑलमोस्ट हम यहाँ पे कवर कर लेंगे इस क्वेश्चंस के थ्रू। तो सर्कुलर मोशन में हम बात करते हैं कि एक पार्टिकल जो है उसका position vector r cos omega t x cap, x cap मतलब आई केप, कई बार आई केप को एक्स केप भी लिख देते हैं, और sine omega t j cap, है ना, ये इसका पोजीशन कोऑर्डिनेट है, ठीक है। मतलब पार्टिकल को अगर इस तरह से हम देखें तो वो यहाँ कहीं पे रहा होगा, है ना। तो ये इसका आर वेक्टर हो गया, है ना। अब ये बोल रहे हैं कि इसमें वेलोसिटी और एक्सेलरेशन का क्या होगा। देखो थोड़ा ध्यान समझना बेटा इसमें, है ना। जब भी कोई पार्टिकल सर्कुलर मोशन करता है ना तो उसकी जो वेलोसिटी होती है वो हमेशा टेंजेंशियल डायरेक्शन में होती है। वेलोसिटी इधर होगी, है ना। और जो इसका एक्सेलरेशन होता है, इसका एक्सेलरेशन जो होता है वो भी ध्यान से समझना बेटा, एक्सेलरेशन जो है वो टुवर्ड्स द सेंटर होता है, इस तरह से। तो देखो अब इसमें केवल ये अब कांस्टेंट वेलोसिटी है ना, यहाँ पे जब आर का डिफरेंशिएशन करोगे तो वेलोसिटी की एक फिक्स वैल्यू आएगी, तो वेलोसिटी कांस्टेंट मतलब केवल सेंट्रिपेटल एक्सेलरेशन आएगा इसमें। अब पढ़ सकते हैं अपन सारे ऑप्शन, बोल रहे हैं कि वेलोसिटी और एक्सेलरेशन दोनों ही आर के पैरेलल है। आर के पैरेलल का है, एक्सेलरेशन तो एंटी पैरेलल और वेलोसिटी परपेंडिकुलर है, तो गलत हो गया। दूसरा, वेलोसिटी आर के परपेंडिकुलर है और एक्सेलरेशन ओरिजिन की तरफ है, ओरिजिन की तरफ है, बिल्कुल सही बात है। Velocity is perpendicular to r and acceleration is directed towards the origin, origin मतलब सेंटर, है ना। तो ये तो बिल्कुल सही स्टेटमेंट हो गया इसका सेकंड। तो सेकंड से थर्ड गलत हो गया, ये बोल रहे हैं वेलोसिटी आर के परपेंडिकुलर है, यहां तक तो ठीक है, और ये बोल रहे हैं कि एक्सेलरेशन ओरिजिन से दूर की तरफ लग रहा है, दूर की तरफ तो लग ही नहीं सकता ना भाई। सर्कुलर मोशन में जो सेंट्रिपिटल एक्सेलरेशन होता है उसकी डायरेक्शन होती है टुवर्ड्स द सेंटर, तो ये चीज जो इन्होंने बोली है वो गलत बोली, अवे की वजह से गलत हो गया है, ये अवे वर्ड की वजह से गलत हो गया। और ये बोल रहे हैं वेलोसिटी और एक्सेलरेशन दोनों ही आर के परपेंडिकुलर है, ये भी गलत है, दोनों दोनों की वजह से गलत हो गया। तो आपका सेकंड ऑप्शन जो है इसका करेक्ट ऑप्शन बन जाएगा, इसमें कोई कंफ्यूजन? तो ये हो गया सेकंड ऑप्शन ट्वेल्थ का। बिल्कुल थ्योरेटिकल क्वेश्चन है ना, कोई इसमें कैलकुलेशन है, बेसिक जो नॉलेज होता है कि वेलोसिटी हमेशा टेंजेंट के अलोंग होता है और एक्सेलरेशन यूनिफॉर्म सर्कुलर मोशन में हमेशा सेंटर की तरफ होता है, इन बातों को ध्यान में रखना है, ओके। और फिर इसमें कई बार वेलोसिटी पूछे तो आप इस आर का डिफरेंशिएशन कर दो भाई, ओमे, ओमेगा अगर आपसे पूछा जाए या वेलोसिटी आपसे पूछा जाए तो वेलोसिटी कैसे निकालोगे आप, इसमें वेलोसिटी हो जाएगा D R by D T. तो इसका डिफरेंशिएशन करोगे आपको वेलोसिटी मिल जाएगी। ओके बेटा, आगे बढ़ते हैं अपन हमारे थर्टीन क्वेश्चन पे। थर्टीन क्वेश्चन बोला है कि एक फिफ्टीन सेंटीमीटर डायमीटर की एक डिस्क है, है ना, और वो अपनी एक्सिस जो उसके प्लेन के परपेंडिकुलर जा रही है उसके अबाउट वो घूम सकती है। इस डिस्क पे कोई टॉर्क लगता है जिसकी वजह से उसको एक एक्सेलरेशन मिल जाता है टू रेडियन पर सेकंड स्क्वायर का, है ना, मतलब आपको और कांस्टेंट बोला हुआ है कि कांस्टेंट एंगुलर एक्सेलरेशन आ रहा है। तो इसमें क्या क्या गिवन है आपको, सबसे पहले तो अल्फा गिवन है two radian per second square. तो ये बोल रहे हैं दो सेकंड बाद उस पार्टिकल का नेट एक्सेलरेशन क्या होगा। देखो कोई भी पार्टिकल में दो तरह के एक्सेलरेशन होते हैं, है ना। कोई पार्टिकल अगर यहाँ पे है तो इस पार्टिकल में दो तरह के एक्सेलरेशन होंगे हमेशा। कौन कौन सा, एक तो होगा एटी और एक होगा इसका एसी, है ना। और नेट एक्सेलरेशन इन दोनों से निकालना पड़ेगा। एटी क्या होता है, एटी होता है अल्फा इंटू are, और एसी क्या होता है, एसी होता है ओमेगा स्क्वायर इंटू are, ठीक है। तो सबसे पहले अपन एटी की वैल्यू निकालते हैं। एटी कितना आ जाएगा, अल्फा इंटू are से देखेंगे तो अल्फा कितना दिया हुआ है टू, are कितना दिया हुआ है फिफ्टी बाई हंड्रेड, तो कितना हो जाएगा ये वन हो जाएगा ये तो। फिर एसी, पहले ओमेगा निकाल लेते हैं। ओमेगा कितना आ जाएगा अपने पास, ओमेगा के लिए आपको पास यहाँ पे omega naught plus alpha T. Omega naught कितना दिया हुआ है आपको, इनिशियल तो जीरो है, अल्फा दिया हुआ है टू और टी भी दिया है टू, तो ओमेगा कितना आ जाएगा आपके पास चार। तो इससे आपको एसी कितना मिल जाएगा, ओमेगा स्क्वायर इंटू are, चार square into fifty by hundred. ये सेंटीमीटर को मीटर में कन्वर्ट कर रहा हूं मैं, तो ये कितना आ जाएगा आपके पास एट। अब आपको नेट एक्सेलरेशन निकालना है, तो नेट एक्सेलरेशन क्या हो जाएगा बेटा, AC square plus A T square. AC कितना है एट स्क्वायर, एटी कितना है वन स्क्वायर, तो हो जाएगा root sixty four plus one root sixty five. अब root sixty five almost eight से थोड़ा सा ज्यादा आएगा, तो अपना एग्जैक्ट जो पास का ऑप्शन बन रहा है अप्रोक्सीमेट आंसर बताना है, वो आपका फोर्थ ऑप्शन हो जाएगा। तो इसको अप्रोक्सीमेटली हम एट लिख सकते हैं। ओके, तो यहाँ पे जो नेट एक्सेलरेशन है वो ऑलमोस्ट सेंट्रिपिटल एक्सेलरेशन की वैल्यू के बराबर ही आ रहा है। तो बिल्कुल बेसिक जो काइनेमेटिक्स होती है सर्कुलर मोशन की, कि दो तरह के एक्सेलरेशन ऑब्जेक्ट पे लग सकते हैं, अगर ऑब्जेक्ट की स्पीड वेरिएबल हो तो टेंजेंशियल भी लगेगा और सेंट्रिपिटल तो लगता ही है, है ना। तो सेंट्रिपिटल के आपके पास कौन कौन से फॉर्मूला होते हैं, सेंट्रिपिटल का एक फॉर्मूला तो होता है मेरे पास वी स्क्वायर बाई are, दूसरा होता है ओमेगा स्क्वायर इंटू are. यहाँ ओमेगा दिया हुआ था इसलिए ओमेगा हमने कैलकुलेट कर लिया, इसलिए हमने ओमेगा स्क्वायर are वाला फॉर्मूला काम में ले लिया। और बेसिकली जो नेट एक्सेलरेशन निकालते हैं वो इस फॉर्मूला से निकालते हैं, root of A C square plus A T square. Okay बेटा, तो ये आपका थर्टीन क्वेश्चन कंप्लीट होता है। आगे बढ़ते हैं अपन फोर्टीन, फोर्टीन में बोल रहे हैं कि एक वर्टिकल सर्कुलर में किसी ऑब्जेक्ट को कितनी मिनिमम वेलोसिटी बॉटम पॉइंट पे दें हम, है ना, बॉटम पॉइंट पे, ताकि वो टॉप पॉइंट पर मोशन कर सके, है ना। तो टॉप पॉइंट तक पहुँच जाए उसके लिए आपको उसे कितनी स्पीड देनी पड़ेगी, तो यहाँ पे ध्यान रखना वेलोसिटी जो बॉटम पॉइंट पे होती है वो होती है root of five G R. इतनी वेलोसिटी दोगे तो जाके वो कंप्लीटली टॉप पॉइंट तक पहुँच जाएगा। तो जो डायरेक्ट आपका रिजल्ट होता है, टॉप पॉइंट बॉटम पॉइंट पे वेलोसिटी होती है रूट फाइव जी आर. इसी में अगर टॉप पॉइंट की बात करें तो टॉप पॉइंट पे रूट जी आर होता है, है ना, बॉटम पॉइंट पे इतना या इससे ज्यादा होना चाहिए। तो इस हॉरिजॉन्टल पॉइंट पे जो आती है वो आती है इधर कितनी आती है, रूट थ्री जी आर, है ना, इस तरह से। तो ये आपके कुछ रिजल्ट होते हैं, है ना, बॉटम पॉइंट पे आपको रूट फाइव जी आर देना पड़ेगा, ओके, तो वो जाके कंप्लीट मोशन कर पाएगा। कोई कंफ्यूजन इसमें? 15 में आपको बोला है कि 10 ग्राम का एक ऑब्जेक्ट है जो कि 6.4 सेंटीमीटर लंबी रेडियस के एक सर्कुलर पाथ पे कांस्टेंट 80 से चलता है। 80 मतलब इसका टेंजेंशियल एक्सेलरेशन कांस्टेंट बोला हुआ है, है ना, नियत स्पर्श रेखीय त्वरण का मतलब है कांस्टेंट टेंजेंशियल एक्सेलरेशन। फिर ये बोल रहे हैं कि दो चक्कर पूरे करने के बाद इसकी जो काइनेटिक एनर्जी वो इतनी हो जाती है। देखो दो चक्कर में कितना डिस्टेंस कवर होता है, एक चक्कर में कवर होता है टू पाई आर, है ना, तो दो चक्कर लगाए ना इसने, तो दो चक्कर में कितना हो जाएगा, दो सर्कमफ्रेंस कवर की, दो बार कवर की। तो अपने पास थर्ड इक्वेशन ऑफ मोशन अगर हम यूज करें तो we square बराबर U square plus two A S, यही होता है। अब ध्यान रखना ये ए केवल एटी है, है ना भाई, स्पीड प्रोवाइड करने का काम एटी का होता है, टेंजेंशियल एक्सेलरेशन का होता है, है ना। अब हर वक्त जैसे मान लो देखो इधर डिस्प्लेसमेंट डीएस की डायरेक्शन इस तरफ है, तो एटी भी तो उसी तरफ आता है टेंजेंशियल, तो हर इंस्टेंट पे एटी और डीएस के बीच का एंगल क्या बनेगा, जीरो डिग्री, और जीरो डिग्री पे डॉट प्रोडक्ट मैक्सिमम होता है ना। तो देखो initial velocity zero to eighty, displacement कितना है टू पाई आर का टू टाइम्स, ठीक है, टू पाई आर का टू टाइम्स, तो ये हो गया मेरे पास eight pi R, eighty into eight pi R. अब ये we square, अब इसमें काइनेटिक एनर्जी आपको दिया हुआ है, तो एक बार तो काइनेटिक एनर्जी से अपन क्या करेंगे, we square की वैल्यू निकाल लेते हैं। तो काइनेटिक एनर्जी क्या होता है, हाफ एम वी स्क्वायर, और इसकी वैल्यू दी है eight into ten to the power minus four. तो we square M कितना दिया हुआ आपको, टेन ग्राम, यानी कि ten to the power minus three into ten और हाफ।
Eight ten to the power minus four. तो इससे we square कितना आ जाएगा मेरे पास, sixteen ten to the power minus two. इस वैल्यू को यहां रख दो तो sixteen ten to the power minus two. अब यहां से एटी आ जाएगा आपके पास sixteen ten to the power minus two eight pi r कितना दिया आपको सिक्स पॉइंट फोर सेंटीमीटर, तो ये जाएगा सिक्स पॉइंट फोर सेंटीमीटर को मीटर में कन्वर्ट करने के लिए माइनस टू टेन की पावर रख दिया मैंने। देखो ये कटेगा, कट गया। अब आपके पास ये कट जाएगा दो बार, पाई और 6.4 मल्टीप्लाई करोगे ऑलमोस्ट 20 के आसपास आएगा आपका, है ना। तो टू बाई ट्वेंटी मतलब पॉइंट वन, तो आपका फोर्थ ऑप्शन इसका हो गया 15 का। इसमें कोई कंफ्यूजन है ना? तो इसमें केवल एक कंसेप्ट ध्यान रखना है बच्चे, दो सर्कुलर पाथ कंप्लीट होने के बाद डिस्प्लेसमेंट को जीरो पुट कर देते हैं। ध्यान रखना है डिस्प्लेसमेंट हमें टेंजेंशियल एक्सेलरेशन के अलोंग लेना है। तो जैसे जैसे ऑब्जेक्ट मुड़ रहा है टेंजेंशियल एक्सेलरेशन भी तो मुड़ रहा है, है ना। तो हमेशा ऑब्जेक्ट जिस डायरेक्शन में जा रहा है, डिस्प्लेसमेंट जिस डायरेक्शन में है उसी डायरेक्शन में एटी काम कर रहा है, इसलिए एटी और डीएस का डॉट प्रोडक्ट हमेशा मैक्सिमम ही आएगा। तो दो राउंड के बाद आपका डिस्प्लेसमेंट एटी के अलोंग कितना हुआ, फोर पाई आर, वो ध्यान रखना था बस इसमें। बाकी आपको एटी की वैल्यू पूछी गई है। ओके, कोई कंफ्यूजन इसमें? और साइड में काइनेटिक एनर्जी को सॉल्व करके मैंने we square निकाल लिया। ओके बेटा, 15 के बाद अगला आता है 16। 16 में बात करेंगे कि आर जो है यहाँ पे आपको एक रेडियस दिया हुआ है, एक ऑब्जेक्ट का टोटल एक्सेलरेशन दिया हुआ है। तो ये बोल रहे हैं किसी टाइम पे इसकी स्पीड क्या होगी। देखो टोटल एक्सेलरेशन का वो कंपोनेंट जो सेंटर की तरफ आए उसको बोलते हैं एसी, और जो टेंजेंशियल है उसको बोलते हैं एटी। तो एसी यहाँ क्या हो जाएगा, एसी हो जाएगा ए कॉस 30 डिग्री। ए कितना दिया हुआ है 15, कॉस 30 कितना होता है रूट थ्री बाई टू, और एसी की वैल्यू क्या होती है वी स्क्वायर अपॉन आर। तो वी स्क्वायर आर कितना दिया हुआ है फाइव बाई टू, तो हो जाएगा fifteen root three by two, तो वी स्क्वायर हो जाएगा seventy five by four root three, है ना, ये वी की वैल्यू हो जाएगी, है ना। सेवेंटी फाइव रूट थ्री होता है ऑलमोस्ट वन थर्टी बाई फोर, तो one thirty by four almost कितना जाएगा आपके पास, यह आ जाएगा थर्टी टू पॉइंट फाइव अप्रोक्स। जब इसको स्क्वायर रूट लोगे तो आपका ऑब्वियसली बात है 5 और 6 के बीच का आंसर बनेगा, एक ही ऑप्शन है आपका सेकंड ऑप्शन जो 5 और 6 के बीच में। ओके, तो आपका आंसर क्या हो जाएगा 5.67, 16 का आंसर। इसमें कोई कंफ्यूजन? फिर आगे बढ़ते हैं हम हमारे सेवनटीन्थ क्वेश्चन पे। सेवनटीन्थ क्वेश्चन में आपको बोला है कि एक सर्कुलर पाथ है लेकिन उसमें बैंकिंग की हुई है। तो बैंकिंग की हुई है और उसको बैंकिंग मतलब क्या, उसके साइड से थोड़ा सा सड़क को हमने उठा दिया थीटा एंगल से, है ना, इस तरह से। तो कोई गाड़ी इस पे जा रही है, तो उस गाड़ी को, है ना, उस गाड़ी की मैक्सिमम स्पीड क्या हो सकती है, ये आपसे पूछा गया है। तो गाड़ी की मैक्सिमम स्पीड आपसे पूछी गई है, तो इसका मतलब जब गाड़ी इस तरह से चलेगी तो इसकी मैक्सिमम स्पीड क्या होगी, तो V max जो होता है उसका एक डायरेक्ट फॉर्मूला होता है root of R G mu plus tan theta one minus mu tan theta. ये डायरेक्ट एक फॉर्मूला होता है मैक्सिमम स्पीड का। और मिनिमम स्पीड के लिए लिखना हो तो ऊपर माइनस नीचे प्लस आता है, है ना। तो यहाँ मैक्सिमम स्पीड पूछी गई है, आपका एक ही आंसर बन रहा है फर्स्ट ऑप्शन सेवनटीन्थ में। इसमें कोई कंफ्यूजन? ठीक है, तो ये बिल्कुल इजी सा क्वेश्चन है, फॉर्मूला बेस्ड क्वेश्चन है, है ना, इसमें कोई कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए। अगला हम बात करते हैं हमारे अगले क्वेश्चन पे। एटीन्थ में बोला है कि एक एल लंबाई की एक डोरी है, है ना, उससे आपने एक एम मास के ऑब्जेक्ट को जुड़ा हुआ है और एक टेबल पे बाँध के हॉरिजॉन्टल सर्कुलर पाथ में आप उसको घुमा रहे हो। अभी बोल रहे हैं ऑब्जेक्ट पे नेट फोर्स कौन सा लग रहा है, तो देखो रस्सी का टेंशन ही तो ऑब्जेक्ट को घूमने के लिए सेंट्रिपिटल प्रोवाइड करेगा। ध्यान रखना सेंट्रिपिटल अलग से कोई फोर्स नहीं होता, जो टेंशन लगता है वही सेंट्रिपिटल का काम करेगा। Centripetal is a category of force, centripetal अलग से कोई फोर्स नहीं होता। टेंशन या कोई और फोर्स जो ऑलरेडी ऑब्जेक्ट पे लग रहे हो वही सेंट्रिपिटल की तरह काम करते हैं। तो यहाँ पे टेंशन जो है वही सेंट्रिपिटल की तरह काम करेगा। तो ऑब्जेक्ट पे नेट फोर्स कौन सा लग रहा है, tension. M V square by L, ये प्लस माइनस नहीं करना है भाई, ये टेंशन एक फोर्स लग रहा है जो कि सेंट्रिपिटल की तरह काम करेगा। तो हम क्या बोलेंगे इसमें, अगर ऐसे बोलना चाहेंगे तो एफ सी प्रोवाइड्स, है ना, ये टेंशन प्रोवाइड्स एफ सी। तो इसको अपन को ऐसे लिखना है कि टेंशन जो है वो टेंशन प्रोवाइड्स एफ सी, यानी कि टी बराबर M V square by L, ऐसे लिख सकते हैं अपन। तो दोनों तो एक साथ लगाओगे नहीं, ये तो खाली इक्वेशन बना के बताई मैंने, है ना, ताकि इससे आप वी की वैल्यू निकाल सकते हो। तो टेंशन एकमात्र फोर्स है जो सेंटर की तरफ लग रहा है, आपका ऑप्शन हो जाएगा 18 का फोर्थ। इसमें कोई कंफ्यूजन? फिर अगला आता है नाइनटीन्थ। देखो नाइनटीन्थ में आपसे बोला है कि एक ऑब्जेक्ट जो है वो एच हाइट से स्लाइड कर रहा है, तो आपको बताना है कि डी पॉइंट, ए पॉइंट पर उसकी स्पीड है ना इस तरह से होनी चाहिए कि वो टोटल टॉप पॉइंट को पार कर जाए, ए से वो बी तक पहुँच जाए, तो उसकी हाइट इनिशियल क्या होनी चाहिए। देखो जो भी इनिशियल हाइट होगी उसकी वजह से यहाँ पे एक स्पीड मिलेगी वी ए, और वी ए कितना आएगा रूट टू जी एच। ये तो हमें एनर्जी कंजर्वेशन से पता है ना, जब भी आप एम जी एच को मैं इक्वेशन लिख देता हूँ, एम जी एच जो है वो किसमें कन्वर्ट होगा, half M V A square, तो इससे वी आ जाएगा रूट टू जी एच। अब जैसे V A root two G H आया, हमें पता है ये तो एक इक्वेशन, और वीसीएम कंप्लीट करने की कंडीशन क्या है कि जो ए पॉइंट पे वेलोसिटी हो वो root of five G R से ज्यादा हो। तो ये दोनों कंडीशन को एक साथ यूज करेंगे तो इसका मतलब root two G H greater than equal to root five G R.
इसका मतलब h greater than equals to five by two R. तो h की मिनिमम वैल्यू कितनी होनी चाहिए, फाइव बाई टू आर। लेकिन तो रेडियस को मैं क्या लिख सकता हूँ, रेडियस को मैं लिख सकता हूँ डायमीटर का आधा यानी कि डी बाई टू। तो इसका मतलब h जो हो जाएगा वो हो जाएगा greater than equals to five D by four. तो फाइव डी बाई फोर आपका थर्ड ऑप्शन जो है वो सेकंड ऑप्शन नाइनटीन्थ में बन जाएगा। इसमें कोई कंफ्यूजन? फिर आगे बढ़ते हैं ट्वेंटी में। ट्वेंटी में आपको बोला है कि एक पतले तार को आपने एम मास के किसी वर्टिकल सर्किल में कन्वर्ट कर दिया, इस तार के टूटने की पॉसिबिलिटी मैक्सिमम कब होगी, है ना। देखो एम मास के ऑब्जेक्ट को आप घुमा रहे हो ऐसे वर्टिकल सर्किल में, तो हमें पता है कि जो मैक्सिमम टेंशन होता है वो कहाँ होता है, बॉटम पॉइंट पे, क्योंकि बॉटम पॉइंट पे mg पूरा का पूरा एक तो अपोजिट में होता है सेंटर से, है ना। तो इसकी इक्वेशन क्या बनती है, T bottom minus M G, ये बॉटम पॉइंट पे सेंट्रिपिटल फोर्स प्रोवाइड करता है। तो बॉटम पॉइंट का जो टेंशन होगा वो हो जाएगा M G plus M V B square upon L, है ना। और वीबी की जो भी वैल्यू आप पुट करोगे तो बॉटम पॉइंट पे हमेशा ध्यान रखना मैक्सिमम टेंशन आता है। जैसे जैसे ऑब्जेक्ट इस बॉटम पॉइंट से ऊपर जाना शुरू होता है उसका टेंशन कम होता है, टॉप पॉइंट पे टेंशन मिनिमम होता है। तो ध्यान रखना ये बॉटम पॉइंट का टेंशन जो है वो क्या होता है, मैक्सिमम, है ना। और जो टॉप पॉइंट पे जब ये यहाँ पहुँच जाएगा तो जो टेंशन है टॉप पॉइंट लगेगा वो होता है हमेशा मिनिमम टेंशन। तो हमें मैक्सिमम टेंशन, अगर हमने मैक्सिमम टेंशन वाली पोजीशन को सेफली पार कर लिया, मतलब अगर बॉटम पॉइंट पे रस्सी नहीं टूटी तो फिर तो रस्सी कभी भी नहीं टूटेगी, है ना। तो इसका मतलब जब ऑब्जेक्ट बॉटम मोस्ट पॉइंट पे हो, लोएस्ट पोजीशन पे हो, तो उस केस में रस्सी टूटने की पॉसिबिलिटी हाईएस्ट होती है। अगर उस पोजीशन पे रस्सी नहीं टूटी बॉटम पोजीशन पे, तो फिर तो पक्का रस्सी कभी नहीं टूटेगी। ओके, तो ये आपका ट्वेंटी क्वेश्चन हो गया। आगे बढ़ते हैं ट्वेंटी वन में। ट्वेंटी वन में आपको बोला है कि आर ए और आर बी रेडियस के दो कंसेंट्रिक सर्किल है, है ना, आर ए और आर बी, इनमें दो ऑब्जेक्ट घूम रहे हैं ए और बी, है ना, तो ए और बी इनमें घूम रहे हैं और ये दोनों के जो टाइम पीरियड है वो सेम है। देखो टाइम पीरियड सेम दिया हुआ है, T A equals to T B दिया हुआ है, है ना। तो ये बोल रहे हैं कि इनके एंगुलर स्पीड का रेशियो क्या होगा। तो भाई एंगुलर स्पीड तो सिंपल सा फॉर्मूला होता है two pi by T. Angular speed क्या होता है, ओमेगा बराबर टू पाई बाई टी, और टी दोनों के सेम है, तो इसका मतलब ओमेगा भी क्या होगा, सेम होगा। तो omega A equals to omega B, यानी कि रेशियो क्या आ जाएगा one is to one. Twenty one का आंसर क्या हो जाएगा मेरा, सेकेंड ऑप्शन। ओके, तो ट्वेंटी वन में सेकेंड ऑप्शन हो गया अपना, इसमें कोई कंफ्यूजन। अगला हम आगे बढ़ते हैं हमारे अगले क्वेश्चन पे, ट्वेंटी टू पे।
देखो 22 में ध्यान समझना, आपको एक 10 केजी का ऑब्जेक्ट गिवन है जो कि 1 मीटर रेडियस के किसी होलो सिलेंड्रिकल ड्रम में इनर वॉल के कांटेक्ट में है, है ना, और इनर वॉल और ब्लॉक के बीच का फ्रिक्शन कोएफिशिएंट आपको 0.1 गिवन है। ये बोल रहे हैं कि सिलेंडर अगर वर्टिकल है और अपनी एक्सिस के अबाउट ही घूम रहा है तो ब्लॉक को स्टेबल रखने के लिए आपको कितना मिनिमम एंगुलर स्पीड देनी पड़ेगी। समझना बेटा इस कंसेप्ट को, ये एक होलो सिलेंडर इस तरह से है ना, पाइप बोल दो सिलेंडर बोल दो, एक ही पाइप का मतलब फिर होलो से होता है, पाइप हम होलो सिलेंडर के लिए ही यूज करते हैं वर्ड। इसको आप ऐसे घुमा रहे हो ओमेगा से। अब ये बोल रहे हैं कि इसमें एक ऑब्जेक्ट को आपने इसकी इनर वॉल पे चिपका के ऐसे रख दिया, तो इनर वॉल पे मैंने इसके एक ऑब्जेक्ट को चिपका के रख दिया, ठीक है। अब ये ऑब्जेक्ट भी इसके साथ साथ घूमेगा, है ना। तो देखो इस पे कौन कौन से फोर्स लगेंगे, थोड़ा ध्यान से समझते हैं अपन, है ना। अब मैं इसको ग्राउंड फ्रेम में भी कर सकता हूं या मैं इसको ड्रम के फ्रेम में भी कर सकता हूं, है ना। तो फिलहाल मैं चलो इसको ड्रम के फ्रेम में करता हूं, है ना, है ना, with respect to drum. Drum के फ्रेम में ऑब्जेक्ट क्या है, ऑब्जेक्ट एट रेस्ट। भाई ड्रम के फ्रेम में तो ऑब्जेक्ट रेस्ट पे हुआ ना, भाई ड्रम के साथ, ड्रम के रिलेटिव ऑब्जेक्ट फिसल रहा है क्या, नहीं फिसल रहा है, ड्रम घूम रहा है, ऑब्जेक्ट उसके साथ साथ घूम रहा है। तो with respect to drum object at rest. अब विद रेस्पेक्ट टू ड्रम हम बात कर रहे हैं, हम ड्रम एक घूमता हुआ फ्रेम है, जब भी घूमते हुए फ्रेम के रिलेटिव बात करते हैं हम क्या लगाते हैं, स्यूडो फोर्स लगाते हैं। तो इसमें स्यूडो फोर्स लगाएंगे हम इसमें। तो देखो अब इसका एफबीडी कैसे बनेगा, एक तो लग जाएगा सेंट्रीफ्यूगल फोर्स, है ना, क्योंकि घूमते हुए ड्रम के रिलेटिव देख रहे हैं इसलिए लगा रहा हूं, है ना। इसको बैलेंस कौन करेगा, नॉर्मल। नीचे कौन लगेगा, एमजी। ऊपर की तरफ कौन सा फोर्स लगेगा, फ्रिक्शन, ठीक है। अब ऑब्जेक्ट नहीं फिसल रहा है तो नॉर्मल किसको बैलेंस करना चाहिए, सेंट्रीफ्यूगल को। तो पहली इक्वेशन तो मेरे पास बन जाएगी normal equals to centrifugal. Centrifugal की वैल्यू क्या होती है, एम ओमेगा स्क्वायर आर, ठीक है। अब आपको ओमेगा तो फिर कैलकुलेट करना है। दूसरा, ऑब्जेक्ट नहीं फिसल रहा है, इसका मतलब जो mg है वो स्टैटिक फ्रिक्शन की मैक्सिमम वैल्यू से कम होना चाहिए, तो mg जो है वो लेस देन होना चाहिए लिमिटिंग फ्रिक्शन से। लिमिटिंग फ्रिक्शन क्या होता है, ये होता है mu into N, M G mu N की वैल्यू क्या है, M omega square R, M से एम कटेगा, तो आपको क्या बोला है, आपको ओमेगा बताना है, तो ये हो जाएगा G by mu R omega. तो ओमेगा की मिनिमम वैल्यू आएगी root G upon mu R, तो ओमेगा मिनिमम कितना आ जाएगा आपके पास, root G by mu R. G कितना दिया हुआ है, 10, म्यू कितना दिया आपको, म्यू दिया हुआ है आपको 0.1, और रेडियस कितनी दी हुई है आपको, रेडियस दिया हुआ है 1 मीटर, है ना, ये रेडियस, ये म्यू, तो कितना आ जाएगा आपका टेन और पॉइंट वन यानी कि हंड्रेड, तो ऊपर वन बाई टेन का टेन ऊपर चला जाएगा, है ना, तो ये टेन बाहर आ जाएगा। तो टेन रेडियन पर सेकेंड से आपको सिलेंडर को जो है वो रोटेट करना पड़ेगा। तो देखो मैंने ड्रम के रिलेटिव, ड्रम घूम रहा है उसके साथ साथ ऑब्जेक्ट घूम रहा है, तो ड्रम के रिलेटिव ऑब्जेक्ट रेस्ट पे है ना, ड्रम एक घूमता हुआ फ्रेम है, जब भी घूमते हुए फ्रेम के रिलेटिव आप किसी ऑब्जेक्ट को देखोगे तो सेंट्रीपिटल, सेंट्रीफ्यूगल फोर्स लगाओगे। तो नॉर्मल को किसने बैलेंस किया, सेंट्रीफ्यूगल ने। फ्रिक्शन ने किसको बैलेंस किया, एमजी को। ये दो इक्वेशन मेरे पास आ गई, फर्स्ट इक्वेशन और सेकंड इक्वेशन। ये दो इक्वेशन आपका इंपॉर्टेंट है। उसके बाद ये एक अच्छा क्वेश्चन है, कंसेप्चुअल भी है, है ना, आपके इसमें फ्रिक्शन का भी कंसेप्ट काम आ गया, इक्विलिब्रियम का कंसेप्ट काम आ गया, है ना, और सेंट्रीफ्यूगल का कंसेप्ट मैंने यूज कर लिया इसमें। तो एक अच्छा क्वेश्चन है जो कि मल्टी कंसेप्ट क्वेश्चन कहलाते हैं। ऐसे क्वेश्चन कुछ ही आते हैं पेपर में, लेकिन हाँ ये क्वेश्चन हर किसी से अटेम्प्ट भी नहीं होते, ध्यान रखना। ये मल्टी कंसेप्ट क्वेश्चन जरूर है लेकिन टफ नहीं है, सारे कंसेप्ट इजी इजी हैं, है ना, आराम से यूज कर सकते हैं। तो समझना इसमें मैंने पहले ब्लॉक को रेस्ट में रख दिया ड्रम के रिलेटिव, ड्रम के रिलेटिव बात कर रहा हूँ, ड्रम एक घूमता हुआ फ्रेम है तो मुझे क्या लगाना पड़ेगा, सेंट्रीफ्यूगल फोर्स। समझ लेना, ड्रम घूमता हुआ फ्रेम था इसलिए सेंट्रीफ्यूगल लगाया, ओके। तो ऑब्जेक्ट रेस्ट पे इसलिए दोनों फोर्स को मैंने बैलेंस करवा दिया उधर। तो ये क्वेश्चन आपका, तो 22 का आंसर क्या हो जाएगा आपका 1, इसमें कोई कंफ्यूजन, 22 का आंसर हो गया 1। उसके बाद आते हैं हम हमारे 23 नंबर क्वेश्चन पे। एक बार इसका सॉल्यूशन नोट कर ले बच्चों। 23 में आपको बोला है कि एक रेडियस जो है आर रेडियस, उसमें घूमता हुआ एक पार्टिकल है जो कि टी टाइम लेता है, तो उसकी वेलोसिटी क्या आ जाएगी, 2 pi r distance by time, ये वेलोसिटी होता है। फिर ये बोलते हैं कि अगर इसी स्पीड से किसी दूसरे पार्टिकल को थीटा एंगल हॉरिजॉन्टल से बनाते हुए फेंकें तो मैक्सिमम हाइट 4r लाएगा। तो एच मैक्स का फॉर्मूला क्या होता है, एच मैक्स का फॉर्मूला होता है U Y square upon two G, यानी कि V square sine square theta upon two G. तो इसका मतलब साइन थीटा आपको कैलकुलेट करना है, तो इसमें साइन थीटा क्या हो जाएगा, साइन स्क्वायर थीटा बराबर two G H max upon V square, है ना। तो एक बार इसमें वैल्यू पुट करते हैं, टू जी एच मैक्स कितना है फोर आर, वी स्क्वायर कितना है two pi R by T का स्क्वायर, तो ये आ जाएगा मेरे पास eight G R four pi square R square T square ऊपर चला गया, तो ये हो जाएगा मेरे पास two G T square upon pi square R. ठीक है, ये किसकी वैल्यू है, साइन स्क्वायर थीटा की। तो इसका मतलब साइन थीटा क्या आ जाएगा, साइन थीटा आ जाएगा रूट में यही वैल्यू ये आ जाएगा साइन थीटा की वैल्यू हाफ पावर के साथ ही, तो अपना थर्ड ऑप्शन बन जाएगा, इससे थीटा निकाल लो साइन इनवर्स करके, है ना। तो ये बोल रहे हैं कि एक पार्टिकल सर्कुलर पाथ में घूम रहा था we speed से और उसको टी टाइम लग रहा था, मतलब we speed तो बोला नहीं है, आर रेडियस में टी टाइम ले रहा था, उस पर ने स्पीड निकाल ली। फिर बोलते हैं इसी पार्टिकल, मतलब किसी दूसरे पार्टिकल को अगर इसी स्पीड से फेंकें, कौन सी स्पीड, जिससे सर्कुलर पाथ में ऑब्जेक्ट घूम रहा है, तो उसको एच मैक्स जो मिलेगी वो इस रेडियस का 4 टाइम्स मिलेगी। तो अपन ने सिंपल ये एच मैक्स, ये प्रोजेक्टाइल का कंसेप्ट है आपका। एक कंसेप्ट तो सर्कुलर मोशन का हुआ, दूसरा कंसेप्ट जो है वो प्रोजेक्टाइल का हुआ। ये दो कंसेप्ट आपके एक साथ काम में लेने थे और उसके बाद आपने इसको सॉल्व किया, आपका इजीली जो है वो ऑप्शन बन रहा है। इसमें कोई कंफ्यूजन? ठीक है, 23 हो गया। उसका 24, 24 में एक यूनिफॉर्म एक्सेलरेशन से कोई ऑब्जेक्ट घूम रहा है, है ना, कोई डिस्क घूम रही है, फ्लाई व्हील, और उसकी स्पीड जो है वो 16 सेकंड में 1200 आरपीएम से 3120 आरपीएम हो जाती है। तो आपको एक्सेलरेशन बताना है। एक्सेलरेशन का सिंपल सा फॉर्मूला एंगुलर एक्सेलरेशन का delta omega by delta T, मतलब कि omega final minus omega initial by delta T. Omega final कितना है 3120 माइनस इनिशियल कितना था, ये आरपीएम में है ध्यान रखना, और डेल्टा टी कितना है 16 सेकेंड में है, ठीक है। तो देखो पहले तो मुझे इसको कन्वर्ट करना पड़ेगा, पहले तो ये आएगा 1920, रोटेशन का मतलब होता है 2 पाई रेडियन और मिनट का मतलब होता है 60 सेकेंड, और डिवाइड बाय 16 सेकेंड ये आ गया। तो देखो ये कितना आ जाएगा मेरे पास 1920 16 pi by 30 radian per second square. तो ये खत्म हो जाएगा, 16 से ये कितनी बार कटेगा, 16 से ये कटेगा मेरे पास 1 और 12 बार, और ये 4 पाई रेडियन पर सेकेंड स्क्वायर। तो 4 पाई रेडियन पर सेकेंड स्क्वायर ये मेरा आंसर हो गया फर्स्ट ऑप्शन 24 में। इसमें कोई कंफ्यूजन है ना, बिल्कुल बेसिक फॉर्मूला जो अल्फा का होता है, total change in angular speed upon total time, उसको सॉल्व करना है, है ना। और ये कन्वर्जन का ध्यान रखना है कि आरपीएम में स्पीड दी हुई है, आपको उसको रोटेशन पर मिनट से रेडियन पर सेकंड में कन्वर्ट करना है, है ना। तो एक रोटेशन होता है 2 पाई रोटेशन, ये आर का मतलब क्या है रोटेशन, रोटेशन एक रोटेशन में 2 पाई रेडियन होता है, पर, पर मतलब डिवाइड, और मिनट एम मतलब मिनट, उसको मैंने लिख दिया 60 सेकंड, एक मिनट में 60 सेकंड होते हैं। ओके, तो ये आपका ट्वेंटी फोर्थ। बच्चों 25 से हम शुरू करने वाले हैं हमारा अगला इसी का सेक्शन। देखो वर्क हमने कंप्लीट कर लिया, एनर्जी कंप्लीट कर लिया, पावर, सर्कुलर मोशन कंप्लीट कर लिया। अब आता है हमारा अगला section centre of mass. Centre of mass में हम शुरुआत करने वाले हैं हमारे पहले क्वेश्चन कि 400 मीटर पर सेकंड की हॉरिजॉन्टल वेलोसिटी से एक 10 ग्राम मास की एक बुलेट है जो कि 2 केजी के मास के एक ब्लॉक से टकराती है, और ये ब्लॉक 5 मीटर लेंथ की एक हल्की डोरी से लटका हुआ है, है ना। फिर गोली टकराने के बाद ये ब्लॉक जो है 10 सेंटीमीटर ऊपर उठता है। देखो समझना इसको, ये ब्लॉक है कैपिटल एम मास का, स्मॉल एम मास की एक बुलेट इस पे आती है, है ना, we velocity से और इसको हिट करती है। तो टकराने के जस्ट बाद क्या होगा, ये जो ब्लॉक है मान लिया ये तो जाएगा we one velocity से, और ये जो बुलेट है ना स्मॉल एम मास की वो जाएगी मान लो we to velocity से, ठीक है, टकराने के बाद ये आफ्टर कोलिजन कंडीशन है, है ना। तो सबसे पहली बात तो इसमें मोमेंटम तो कंजर्व रहेगा ना, तो मोमेंटम कंजर्वेशन की जो इक्वेशन बनती है उससे मैं इसको लिख सकता हूं कि इनिशियल मोमेंटम है ना बराबर फाइनल मोमेंटम, ठीक है। अभी बोल रहे हैं कि बाहर निकलने के बाद बुलेट की स्पीड बतानी है, मतलब we to मुझे बताना है, पर we one भी नहीं पता है। तो we one के लिए इन्होंने ये बोला है कि जो बुलेट लगने के बाद जो ब्लॉक है ना वो कितना ऊपर राइज कर रहा है, 10 सेंटीमीटर, मतलब यहां से वो बुलेट लगने के बाद 10 सेंटीमीटर ऊपर तक आया। तो हम ये बोल सकते हैं कि सारा का सारा half M V one square जो है वो किसमें कन्वर्ट हो जाएगा, एम वन जी एच में, मतलब एम जी एच में। तो इससे we one कितना आएगा, रूट टू जी एच। तो डायरेक्ट यहां से मेरे पास we one आ जाएगा, we one आ जाएगा रूट टू जी एच। ये तो आ गया ना we one, इस we one की वैल्यू मैं यहां डाल देता हूं। स्मॉल एम की वैल्यू क्या है, 10 ग्राम, तो 10 इसको मैं ग्राम में रखता हूं, है ना, वेलोसिटी को 400, ये जीरो हो गया। ये एम कितना था, 2 केजी था ना, इसको ग्राम में कन्वर्ट कर लेता हूं, ये ग्राम में आ गया। We one कितना है, रूट टू जी एच, है ना, और ये कितना हो जाएगा स्मॉल एम यानी कि 10, और ये we to, ठीक है। अब ये मास तो सारे ग्राम में है, वेलोसिटी सारी स्टैंडर्ड मीटर पर सेकंड में है, तो ये कितना हो जाएगा 4000, है ना, minus two thousand root two G H कितना हो जाएगा, टू जी की वैल्यू टेन, एच कितना है 10 सेंटीमीटर को मीटर में कन्वर्ट कर लेता हूं, ये आ गया, तो रूट टू आ गया, है ना, तो रूट टू टेन और we to, तो ये आ जाएगा मेरे पास ऑलमोस्ट 120 के आसपास आंसर बनेगा इसका, है ना। ये आपका बन जाएगा 1200 के आसपास, divide by ten V two equal to ten V two, तो we to आ जाएगा 120, तो we to आ गया 120, आपका ऑप्शन नंबर सेकंड इसका करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। तो अब सबसे पहले तो आप ये ब्लॉक ब्लॉक को सॉल्व कर लो ना, कि ब्लॉक एम मास का we one speed की वजह से एच हाइट तक राइज किया, तो half M V one square बराबर M one G H M G H, तो इससे we one निकाल लिया और फिर बाद में मोमेंटम इक्वेशन में we one की वैल्यू पुट कर दो, ठीक है। तो कंसेप्ट के नाम पे एक तो आपकी ये स्टेप है और एक दूसरी ये स्टेप है, बस दो स्टेप आपकी सॉल्व करने वाली है। उसके बाद इसमें कैलकुलेशन वाला पार्ट है, एक स्टेप ये और दूसरी स्टेप जो थी वो ये थी। ओके, कोई कंफ्यूजन? तो ये दो स्टेप आपका क्वेश्चन सॉल्व करवा देगी। नोट करो बच्चों इसको।
फिर उसका अगला आता है 26। 26 में एक एम मीटर, एक मीटर लेंथ की एक रॉड है, उसके दोनों एंड्स पे आपके पास 5 केजी और 10 केजी के दो ऑब्जेक्ट रखे हुए हैं, है ना। और रॉड का खुद का मास नेग्लिजिबल है, है ना। तो आपको बताना है कि 5 केजी के पार्टिकल से सेंटर ऑफ मास कितना दूर है। देखो R1 जब बताना हो ना, ये M1 और ये M2, तो R1 का फॉर्मूला होता है R M two upon M one plus M two, ये फॉर्मूला होता है। इस फॉर्मूला में डायरेक्ट वैल्यू डाल दो। आर कितना है अपने पास एक मीटर, M2 कितना है 10, M1 कितना है 5 प्लस 10, तो कितना हो जाएगा 10 बाई फिफ्टीन, यानी कि two by three metre. Two by three metre मतलब कि सिक्सटी सेवन सेंटीमीटर अप्रोक्स आपका फर्स्ट ऑप्शन। इसमें कोई कंफ्यूजन। फिर आता है 27, बिल्कुल वैसे ही क्वेश्चन है, है ना, और लास्ट ईयर का ही है कि नेग्लिजिबल वेट और 10 मीटर लेंथ की एक रस्सी है, है ना, डी कितना दिया हुआ है 10 मीटर दिया हुआ है। फिर इसमें दो मास लगे हुए हैं 10 और 20, तो बताना है सेंटर ऑफ मास जो है वो 10 वाले से कितना दूर है। वही सेंटर ऑफ मास के डिस्टेंस आर वन बताना है, तो सेम आर वन बराबर क्या हो जाएगा 10 20 अपॉन 20 प्लस 10। भाई ध्यान रखना जिस मास से डिस्टेंस निकालनी है ना, आपको 10 से डिस्टेंस निकालनी है सेंटर ऑफ मास की, तो 20 ऊपर आएगा, है ना। ये होता है इसमें उल्टा पुल्टा चलता है, क्यों? क्योंकि आर जो है वो इनवर्सली प्रोपोर्शनल टू एम होता है। तो इससे मेरे पास आर वन क्या होता है R M two upon M one plus M two, ये फॉर्मूला इंपॉर्टेंट है बेटा। और are to क्या होता है R M one upon M one plus M two, ठीक है। तो अपने पास आर वन निकालना है टेन ट्वेंटी बाई थर्टी, तो ये हो जाएगा ट्वेंटी बाई थ्री। मेरा फर्स्ट ऑप्शन इसका भी हो गया ट्वेंटी सेवन का। इसमें कोई कंफ्यूजन? बिल्कुल इजी चल रहा है। फिर अगला आता है, अगले आपके मोमेंटम कंजर्वेशन वाले क्वेश्चन, सेंटर ऑफ मास तक का पार्ट पूरा हो गया अपना यहाँ तक। अब अगला आता है मोमेंटम कंजर्वेशन। मोमेंटम कंजर्वेशन बोल रहे हैं कि एक ब्लास्ट हुआ, उस ब्लास्ट से एक रॉक के तीन पार्ट होते हैं, दो पार्ट एक दूसरे से 90 डिग्री पे चले जाते हैं, है ना। वन के जी का मास है जिसकी स्पीड है 12, टू के जी का मास है जिसकी स्पीड है 8, है ना। तो P1 मोमेंटम कितना आएगा 16 आई कैप, P2 momentum कितना आ जाएगा, P2 आ जाएगा मेरे पास ट्वेल्व जे कैप। आ गया P1 P2, है ना। ये V2 मान लिया और ये V1 मान लिया, ठीक है। अब ये बोल रहे हैं कि तीसरा हिस्सा 4 की स्पीड से जा रहा है तो उसका मास क्या होना चाहिए। देखो तीसरा हिस्से का मास मान लिया m है और इसकी स्पीड दी हुई है 4, तो मैं ये बोल सकता हूँ कि टोटल जो है मोमेंटम वो जीरो होना चाहिए, है ना। मतलब टोटल मोमेंटम इनिशियल जो सिस्टम था उसका m मास अगर माने तो वो तो रेस्ट में था ना, तो इनिशियल मोमेंटम जीरो है तो फाइनल भी क्या होना चाहिए, जीरो होना चाहिए। इसका मतलब P फाइनल बराबर P इनिशियल पी फाइनल कितना है, sixteen I plus twelve J plus P three मिला के जीरो। इसका मतलब पी थ्री की वैल्यू क्या आएगी, सिक्सटीन का स्क्वायर प्लस ट्वेल्व का स्क्वायर कितना हो गया बेटा है, सिक्सटीन का स्क्वायर ट्वेल्व का स्क्वायर ये हो जाएगा मेरे पास ट्वेंटी। अब ये कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा एम थ्री वी थ्री। अब वी थ्री कितना दिया आपको, फोर दिया हुआ है, तो वी थ्री की वैल्यू फोर डाल दोगे तो इसको मैं आगे सॉल्व कर देता हूँ, एम थ्री इंटू फोर बराबर ट्वेंटी, तो एम थ्री कितना हो जाएगा फाइव के जी, तो ये मेरे पास फोर्थ ऑप्शन हो गया इसका फाइव के जी। ठीक है, तो सिंपल मोमेंटम इक्वेशन से सॉल्व करना है, है ना, मतलब कि जो पहले और दूसरे पार्टिकल का जो टोटल मोमेंटम है उतना ही नेट, इन दोनों का जो नेट मोमेंटम है उतना ही अपोजिट डायरेक्शन में तीसरे पार्टिकल का भी मोमेंटम आना चाहिए, ताकि नेट मोमेंटम कट के जीरो आ जाए। इसमें कोई कंफ्यूजन बेटा, है ना, तो ये आपका सॉल्यूशन आपके सामने है, एक बार आप इसे नोट करें। ओके, तो आराम से समझें इस क्वेश्चन को, कोई कंफ्यूजन इसमें? तो आगे बढ़ते हैं हमारे हम ट्वेंटी एट्थ क्वेश्चन पे। ट्वेंटी एट्थ के बाद ट्वेंटी नाइन पे। ट्वेंटी नाइन में वापस वही ब्लास्ट वाला केस है, फोर एम मास का पार्टिकल है, पहले ये रेस्ट में था, फिर इसमें ब्लास्ट होता है और दो पार्ट जिनमें मास एम है वो परपेंडिकुलर डायरेक्शन में चले जाते हैं we speed से। ठीक है, तो तीसरा पार्ट भी जाएगा ना, तीसरा पार्ट कितना बचा टू एम मास का, वो जाएगा इधर we dash speed से। तो देखो वापस वही पी फाइनल बराबर पी इनिशियल है ना, तो ये हो जाएगा two M V dash vector plus M V I K plus M V J K मिला के जीरो होना चाहिए। इसका मतलब we dash क्या आ जाएगा आपके पास minus V by two I minus V by two J, तो we dash की वैल्यू क्या आ जाएगी वी बाई टू का रूट टू टाइम्स, यानी कि वी अपॉन रूट टू है ना, तो we dash आ जाएगा। अब we dash जैसे आ गया तो उसके बाद टोटल एनर्जी क्या आएगी, है ना, टोटल एनर्जी आ जाएगी इस केस में। अब देखो टोटल एनर्जी पूछा ना कि एनर्जी एक्सप्लोजन में कितनी निकली, तो एनर्जी जो निकली टोटल वो काइनेटिक में कन्वर्ट हो जाएगी, तो काइनेटिक एनर्जी कितनी आएगी, टू एम की स्पीड तो है वी बाई रूट टू का square plus M V square plus M V square, तो कितना हो जाएगा M V square by two, है ना, half M V square, half half आएगा ना काइनेटिक एनर्जी इसलिए, तो ये एम वी स्क्वायर, तो टोटल आंसर आ जाएगा three by two M V square, ये आपका आंसर आ गया, है ना। तो पहले मोमेंटम कंजर्वेशन से आप तीसरे पार्टिकल की स्पीड निकाल लें और फिर जो भी एनर्जी ब्लास्ट की रिलीज हो रही है वो किसमें कन्वर्ट होगी, काइनेटिक एनर्जी में, उसको यूज करके काइनेटिक एनर्जी निकाल लें। ओके बेटा, ट्वेंटी नाइन हो गया।
फिर अगला आता है थर्टी, बिल्कुल वही तीसरा क्वेश्चन देखो ब्लास्ट का ही है। ब्लास्ट में बोला है कि एक एम मास का जो स्फेयर है वो इस रेस्ट में रखा गया है और तीन पार्ट्स में ये डिवाइड होता है। वापस तीन पार्ट में देखो, वो बिल्कुल इनका फेमस क्वेश्चन है कि टू एम टू एम को तो इन्होंने क्या करा, परपेंडिकुलर चला दिया। अब तीसरे पार्ट की स्पीड पूछिए, है ना, तो तीसरे पार्ट एम की स्पीड we dash मान लेंगे और वही टोटल मोमेंटम क्या होना चाहिए, जीरो होना चाहिए। तो two M V I cap two M V J cap मिला के जीरो, तो we dash कितना हो जाएगा, V I two V I minus में और माइनस में टू वी जे, तो we dash कितना आ जाएगा, टू we का रूट टू टाइम्स, तो अपना आंसर हो जाएगा टू रूट टू वी, है ना। तो तीसरे हल्के वाले पार्ट की स्पीड। तो देखो तीनों क्वेश्चन जो अभी तक हमने की मोमेंटम के, तीनों में सेम कंसेप्ट चल रहा है। आपको तीनों में वही एक पार्टिकल रेस्ट में था, उसको आपको फाइव एम मास को टुकड़ों में तोड़ना था, है ना। तो इस तरह से मैंने इसके मास मान लिए, ओके। और जो रेशियो था टू टू वन वो सेटिस्फाई करवा दिया। दो इक्वल मास को हमेशा परपेंडिकुलर भेजते ही है। तो देखो तीनों बार ये क्वेश्चन जो है वो इस तरह से आया हुआ है और लेटेस्ट 2022 में आया हुआ है, ओके। अगला एक क्वेश्चन दिया हुआ है असर्शन रीजन में कि जब कोई पार्टिकल या क्रेकर यानी कि पटाखा जो है, रॉकेट जो है वो बीच हवा में फूटता है, हम दिवाली में रॉकेट चलाते हैं ना उसकी बात कर रहे हैं कि जब वो हवा में जाता है, बीच में कहीं फूट जाता है, तो इसके जितने भी टुकड़े होते हैं वो ये बोल रहे हैं कि उसी पाथ पे चलेंगे जिस पे रॉकेट चल रहा है। गलत, टुकड़े उस पाथ पे नहीं चलते, टुकड़े तो किधर भी जा सकते हैं ना ब्लास्ट के बाद, एक टुकड़ा इधर गया एक इधर गया, बट सेंटर ऑफ मास उसी पाथ पे चलता है जिसपे रॉकेट बिना ब्लास्ट के चलता। तो ये यहाँ तो बोल रहे हैं कि टुकड़े जो है वो उसी तरह से चलेंगे जिसपे पटाखा चल रहा था, ये चीज गलत है, है ना। और रीजन क्या है कि केवल इंटरनल फोर्स की वजह से पटाखा फूटता है और उस पर कोई एक्सटर्नल फोर्स कार्य नहीं करता, मतलब वर्क नहीं करता जब तक वो ब्लास्ट के ड्यूरेशन में, कि ब्लास्ट के ड्यूरेशन में एक्सटर्नल फोर्स का इफेक्ट हम जीरो मान सकते हैं। भाई वैसे तो ग्रेविटी का इफेक्ट होता है, पटाखा जब ऊपर जा रहा होता है, जब नीचे आ रहा होता है, तो उस दौरान बड़े इंटरवल में तो एमजी इफेक्ट करता है, लेकिन जो ब्लास्ट का जो छोटा सा इंटरवल होता है उसमें एमजी का इफेक्ट इग्नोर किया जाता है, ओके। तो रीजन ठीक है बट असर्शन एक गलत है, तो आपका ऑप्शन हो जाएगा इसमें सेकंड, है ना, कि ए जो है वो गलत है और आर जो है इसमें सही है, इसमें कोई कंफ्यूजन। फिर अगला आएगा आपका 31 के बाद 32, तो आपका अगला सेगमेंट इससे शुरू हो जाता है कोलिजन वाला, जो लास्ट सेक्शन था कोलिजन वो अपना यहां से शुरू होता है। अब कोलिजन में देखो आपको दो पार्टिकल का मास है m1 m2, इनकी इनिशियल स्पीड है u1 u2, टक्कर में हुई और एक पार्टिकल ई एनर्जी एब्जॉर्ब कर लेता है और वो खुद हाई एनर्जी स्टेट में खुद चला जाता है। जैसे मान लो कि दो एटम की कोलिजन हुई, दो एटम की कोलिजन होती है, कुछ कोलिजन की एनर्जी एटम एब्जॉर्ब कर लेते हैं और इलेक्ट्रॉन एक्साइट हो सकते हैं ना, वो वाला केस मान लेते हैं। तो इसमें देखो इनिशियल काइनेटिक एनर्जी जो है half M one U one square plus half M two U two square, भाई इसी में से कुछ ई पार्ट पहले वाले ने एब्जॉर्ब कर लिया है ना, इसका एक पार्ट ई तो किसने एब्जॉर्ब कर लिया, किसी ने एब्जॉर्ब कर लिया, और जो बचा हुआ हिस्सा है वो किसमें कन्वर्ट हो गया, half M one V one square plus half M two V two square. तो देखो इनिशियल एनर्जी थी उसके दो पार्ट हुए, कुछ पार्ट तो एब्जॉर्ब कर लिया एक पार्टिकल ने, बचा हुआ दोनों की काइनेटिक में कन्वर्ट हो गया। मतलब ये इनिशियल टोटल ये फाइनल टोटल दोनों का आपस में इक्वल होना चाहिए ना। तो देखो मैं इक्वेशन क्या बनाऊंगा, इक्वेशन ये बनेगी half M one U one square plus half M two U two square बराबर E plus half M one V one square plus half M two V two square, ये आ गया। तो ये आपका यहाँ पे ऑप्शन हो जाएगा थर्ड ऑप्शन, ठीक है, थर्ड ऑप्शन, सॉरी थर्ड नहीं फोर्थ ऑप्शन है ना, फोर्थ ऑप्शन इसका जो है वो बन जाएगा, बाकी तीनों गलत हो जाएंगे। तो आपका फोर्थ ऑप्शन यहाँ बन जाएगा कि इनिशियल एनर्जी में से इतनी जो माइनस होगी, ये एनर्जी माइनस कर दो, इनिशियल में से जो ये माइनस एब्जॉर्ब्ड एनर्जी माइनस करोगे, जो बची हुई एनर्जी वो काइनेटिक में कन्वर्ट हो जाएगी, ठीक है, क्योंकि इलास्टिक कोलिजन में जो है वो एनर्जी हमेशा कंजर्व रहती है, है ना। इलास्टिक बोलते हैं किसी भी कोलिजन में अगर हम सारे तरह की एनर्जी की बात करें तो वो तो कंजर्व आएगी आएगी, है ना। वो इलास्टिक में केवल काइनेटिक कंजर्व होती है, है ना। 33 में बात करते हैं, 33 में बोल रहे हैं कि दो आइडेंटिकल बॉल है, है ना, वेलोसिटी 0.5, 0.35 और कोलाइड इलास्टिक, इलास्टिक कोलिजन होती है वन डायमेंशन में। हमें पता है वन डायमेंशन में अगर दो बॉल्स कोलाइड करें, है ना, m और m मास की जो दो बॉल्स हैं अगर वो कोलाइड करें तो ध्यान रखना कोलिजन के बाद इनकी वेलोसिटी हमेशा क्या होती है, इंटरचेंज होती है। V1 जो है वो किसके बराबर होगा, u2 के बराबर, और v2 जो है वो किसके बराबर होगा, u1 के बराबर। तो जो माइनस पॉइंट थ्री है वो तो पहले वाले के पास चला जाएगा और पॉइंट फाइव दूसरे वाले के पास चला जाएगा। ये आपका एक कंसेप्ट होता है कोलिजन का। कोई कंफ्यूजन? सेकंड आंसर इसमें आ जाएगा। ध्यान रखना ई की वैल्यू वन हो और m1 one equals to M two हो, ये कंडीशन होती है, तो वेलोसिटी इंटरचेंज हो जाती है, है ना। तो उस रूल से अपन ने वेलोसिटी इंटरचेंज कर दी, है ना। अगला आता है 34, एक m मास का एक पार्टिकल है जो कि v speed से जा रहा है, या u मान लेते हैं, और वो एक 4m मास के रुके हुए पार्टिकल से कोलाइड करता है, है ना। और कोलिजन किस तरह की है, ये कोलाइड कर रहा है अपने पास, collide with another stationary particle having mass 4m, है ना। अब इसमें कोएफिशिएंट ऑफ रेस्टिट्यूशन ही आपको बताना है। ये बोल रहे हैं कि after the collision lighter block comes to rest. अब कोलिजन के बाद हल्का वाला पार्टिकल तो रुक गया, ये तो हो गया रुक गया, और इसके बाद जो दूसरा वाला पार्टिकल था 4m वाला, वो पार्टिकल जो है वो कुछ v speed से मान लो चल रहा होगा। तो सबसे पहले तो आप मोमेंटम इक्वेशन लगा दो। मोमेंटम इक्वेशन क्या कहती है, इनिशियल मोमेंटम बराबर फाइनल मोमेंटम। तो v कितना आ जाएगा, v आ जाएगा आपके पास u by four, है ना। अब आपसे पूछा है कोएफिशिएंट ऑफ रेस्टिट्यूशन बताओ, तो कोएफिशिएंट ऑफ रेस्टिट्यूशन E क्या होता है, E होता है separation speed by approach speed. Separation speed है v, approach speed है u, तो ये हो जाएगा u by four divide by u से u काटो तो वन बाई फोर। E कितना हो जाएगा पॉइंट टू फाइव, तो पॉइंट टू फाइव हो गया थर्ड। इसमें कोई कंफ्यूजन? ठीक है, तो आपका 34 का थर्ड ऑप्शन हो गया। आगे बात करते हैं अपन 35 की। 35 में बोल रहे हैं कि u speed से मूविंग पार्टिकल 4m जो है वो कोई a 4m मास का कोई पार्टिकल है जो कि 2m मास के किसी दूसरे पार्टिकल से कोलाइड करता है, है ना। 2m मास का पार्टिकल जो है वो रेस्ट में, ठीक है। फिर उसके बाद ये बोल रहे हैं कि ए पार्टिकल की कितनी एनर्जी ट्रांसफर हो जाएगी बी को। तो देखो 4m वाले की स्पीड मैंने मान लिया कोलिजन के बाद v1 है, और 2m वाले की मैंने मान लिया v2 है। तो सबसे पहले तो आपके पास वापस वही P equation यानी कि मोमेंटम कंजर्वेशन इक्वेशन बनेगी, 4m into u, 2m into zero, 4m v1, 2m v2। तो इससे आ जाएगा मेरे पास 2u बराबर 2v1 plus v2। पहली इक्वेशन तो ये। दूसरा इन्होंने बोला कि इलास्टिक कोलिजन है, यानी कि E की वैल्यू क्या हो जाएगी, v2 minus v1 upon u1 minus u2, ये हो जाएगा 1, तो u1 हो जाएगा मेरे, v2 minus v1 हो जाएगा मेरे पास u के बराबर, तो v2 कितना हो जाएगा v1 plus u। इस वैल्यू को मैं यहां पुट कर देता हूं, तो ये आ जाएगा 2u 2v1 v1 plus u। तो इससे मेरे पास v1 कितना हो जाएगा, v1 हो जाएगा u by three. अब पहले वाले ब्लॉक की स्पीड जो हुई वो हुई u by three. अभी बोल रहे हैं कितना फ्रैक्शनल लॉस हुआ A की एनर्जी में, तो A की एनर्जी का फ्रैक्शनल लॉस पूछा है, तो डेल्टा के ए अपॉन के ए ये मुझे बताना है। ये हो जाएगा half m U A square minus V A square upon half M U A square. अब देखो हाफ एम तो कट जाएगा, एम मतलब इसका मास एक्चुअली फोर एम था तो वो फोर एम लिख के काट देना, ठीक है। अब इसके बाद यू ए स्क्वायर कितना है, यू ए यहाँ पे है मेरे पास यू, ये कितना है you by three square, और इधर कितना आएगा you square. Answer क्या आ जाएगा मेरे पास एट बाई नाइन, मतलब कि एट बाई नाइन फ्रैक्शन जो है एनर्जी का वो जाएगा लॉस में। इसमें कोई कंफ्यूजन? तो ये इस तरह से आपका 35 क्वेश्चन लास्ट क्वेश्चन था इसमें, और ये अपना यहाँ पे पीवाईक्यू जो है वो कंप्लीट होते हैं। I hope बच्चों आप लोगों ने यहाँ तक के अपने सारे कंसेप्ट अच्छे से रिकॉल करे होंगे और पूरे जो आपके कंसेप्ट हुए इन प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस में आए हुए वो आपके टॉपिक को कंप्लीटली कवर कर भी रहे हैं। तो इन टॉपिक्स को अच्छे से कवर करें और अपने एग्जाम को बिल्कुल स्ट्रॉन्ग एक मेंटेलिटी के साथ फाइट करें। ओके बच्चों, thank you, all the best.